आर्यवीर आए हुए हैं। चलें इनसे जुड़ते हैं। हाँ जी, आर्यवीर बताएँ क्या कहना चाहते हैं?
हाँ, नमस्कार भाई साहब।
नमस्कार।
हाँ, वैसे ये मैं कह रहा था, अंबेडकर जी ने खुद कहा था कि आरक्षण 10 साल के लिए लागू रहना चाहिए, ठीक? इस बात से आप एग्री करते हैं या नहीं करते?
अच्छा, आर्यवीर मैं ये जानना चाहूँगा कि आप इसके बारे में जानकारी लिए हैं या ऐसे ही सुनी-सुनाई बात आके कह रहे हैं?
नहीं, जानकारी ली हुई।
बताइए ज़रा क्या जानकारी लिए हुए हैं?
यही जानकारी थी कि आरक्षण जो है अंबेडकर जी ने 10 साल के लिए लागू किया था, उस समय की स्थिति को देखते हुए, ठीक?
कि
लेकिन अ, अच्छा मैं एक दूसरी बात करता हूँ मैं, उस बात पे भी नहीं जाता, दूसरी बात पे आता हूँ।
कित- नहीं, नहीं, दूसरी बात नहीं, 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 इसी इसी पे बात करेंगे ना इसी पे बात करेंगे ना, भाग कहाँ रहे हैं आप?
जी, जी।
आरक्षण कितने तरह के होते हैं?
किसी भी तरह का आरक्षण हो।
किसी भी तरह का आरक्षण हो, कहाँ पे ये कहा था उन्होंने ज़रा ज़रा सबूत-वबूत दिखाइए थोड़ा-सा।
अभी मेरे पास कोई किताब नहीं है, लेकिन ये प्रमाणिक बात है और कई बार डिबेटों में आई है।
आप तो बोल रहे हैं कि प्रमाणिक है। आप तो बोल रहे हैं प्रमाणिक है।
प्रमाणिक है, डिबेटों में आई है, कई टीवी डिबेटों में भाई साहब बात हुई है ये वाली काफ़ी।
कौन से? अरे तो टीवी डिबेट तो सबसे बड़े गपोड़ी होते हैं, तो दिन-रात झूठ बोलते हैं।
अरे! अच्छा चलो मैं एक एक जनरल बात कर ले रहा हूँ, क्या आरक्षण का आधार आर्थिक होना नहीं आर्थिक होना चाहिए या जातिगत होना चाहिए?
झूठ बोल-बोल के पूरा वो कर दिए हैं। नहीं जनरल बात नहीं, नहीं आ- आर्थिक क्यों होना चाहिए क्यों होना चाहिए आर्थिक?
आर्थिक आर्थिक क्यों नहीं होना चाहिए?
क्यों आर्थिक होना चाहिए?
मैं ये बात पूछ रहा हूँ।
बताइए मुझे क्यों क्यों होना चाहिए?
अच्छा, आप बता दिए मुझे क्यों नहीं होना चाहिए, चलिए मैं समझना चाहता हूँ ना, थोड़ा कुछ समझने आया हूँ।
नहीं, एक मैं समझने आए हैं तो पहले बात सुनिए, पहले तो आप झूठ बोल रहे थे, बोल रहे हैं कि टीवी डिबेट देख के आप आए हैं। भई टीवी डिबेट देख के आप यहाँ डिबेट करने पहुँच गए हैं। मैंने पूछा आपसे कि कहाँ से जानकारी? बोल रहे हैं प्रमाणिक है। आप पहले ही झूठ बोल रहे हैं, आपको ये तक नहीं पता है कि आरक्षण कितने तरह के होते हैं। आप जो है आरक्षण कितने तरह के होते हैं ये तक नहीं पता है, आप बोल रहे हैं 10 साल के लिए, 10 साल के लिए होता ही नहीं है आरक्षण कभी। 10 साल के लिए आपको पता ही नहीं है कि कौन से रिज़र्वेशन की बात वहाँ चल रही थी और कौन से रिज़र्वेशन की यहाँ आप बात कर रहे हैं। अब मैं आपसे जानना चाहता हूँ, आपने यहाँ पे भारत सरकार ने तो भई दे रखा है कि जातिगत आधार पे, आप यहाँ पे कह रहे हैं कि भई आर्थिक आधार पे। तो मैं आपसे जानना चाहता हूँ कि आप ऐसा कौन-सा नया फंडा लेकर आ गए हैं कि आर्थिक आधार कर देनी चाहिए? क्योंकि भारत सरकार तो आर्थिक आधार पर नहीं दे रहा, वो जाति के आधार पर दे रहा। आप अपनी जो बातें लेकर आए हैं, तो वो पूरा खाका पेश कीजिए ताकि हम लोग भी समझें, क्यों आर्थिक आधार पर कर देनी चाहिए? बताएँ, आर्यवीर।
म- वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि हर जाति, धर्म जो भी होता है, सब में गरीब होते हैं, ऐसा नहीं गरीब एक ही उसमें है।
हुँ। किसमें होते हैं गरीब?
क्या ब्राह्मण में भी गरीब हैं, वैश्यों में भी गरीब हैं, क्षत्रियों में भी गरीब हैं।
हुँ। कितना परसेंट कितना परसेंट गरीब हैं?
कितना परसेंट? स- ज़्यादा सभी है भाई साहब देखो मैं अच्छा मैं इसलिए तो कह रहा जहाँ जो गरीब है उसको मिलना चाहिए, उसका ज़रूरत जो है।
हुँ, कितना परसेंट? कितना परसेंटेज बताओ? नहीं, कितना परसेंट गरीब है?
अब परसेंटेज ऐसा मैं डाटा लेके नहीं बैठा हूँ, लेकिन मैं एक जनरल बात कह रहा हूँ कि आरक्षण का आधार जातिगत ना होकर आर्थिक होना चाहिए, जिसको उसकी ज़रूरत है वो अब अच्छा अच्छा क्यों नहीं होना चाहिए?
अच्छा, अच्छा, अच्छा ये अच्छा। क्यों होना चाहिए क्यों होना चाहिए क्यों होना चाहिए?
मेजरली मैं आपसे ये पूछ लेता हूँ।
हमें नहीं उसका आधार तो सरकार ने दे रखा है। भई सरकार जब जाति के आधार पर दे रही है, तो सरकार ने पूरा खाका खींच रखा है कि क्यों वो जाति के आधार पर दे रही है। कोई भी सरकारी वेबसाइट खोल लीजिए, उनकी जो श- शैक्षणिक पाठ्यक्रम है वो खोल लीजिए, वो पूरी तरह से बता देंगे कि आरक्षण किस आधार पर दे रहे हैं। आप संसद समिति की रिपोर्ट पढ़ लीजिए, आप जो जितनी भी सिफ़ारिश जो समितियाँ हैं उनकी रिपोर्ट आप पढ़ लीजिए, सबने अपना खाका दे रखा है।
आप अगर ये आधार तय करते हैं कि आर्थिक आधार पे होना चाहिए, तो आप मुझे ये बता दीजिए कि आपको जो है, जो लोग जो हज़ार साल से जो शैक्षणिक रूप से पीछे किए गए हैं, जो लोग जो है सामाजिक रूप से पीछे किए गए हैं, जिनको धन रखने का अधिकार नहीं था, जिनको जो है शस्त्र चलाने का अधिकार नहीं था, जिनको ज़मीन रखने का हक नहीं था, वो लोग जो है, जो पिछड़े हुए हैं, उनका आधार आर्थिक कैसे हो जाएगा? वो सामाजिक रूप से पिछड़े हुए हैं, आप उनको जिस बंदे को भूख लगी है, उसको आप कह रहे हैं कि सर पे टोपी पहना दें।
एक मिनट भाई साहब, आपको एक मिनट बीच में आपको डिस्टर्ब कर रहा हूँ मैं।
कीजिएगा डिस्टर्ब। जिसको कह रहा हूँ, जिसको भूख लगी है 2 रोटी की, जिसको भूख लगी है कि मैं भी एक नेता बन जाऊँ, मैं भी एक वो बन जाऊँ, मंत्री बन जाऊँ, मैं भी संतरी बन जाऊँ, मैं भी ब्यूरोक्रेसी में जाऊँ और हाँ, सुनूँगा ना, आपकी भी बात सुनूँगा ना, मुझे बोलने तो दीजिए पहले।
एक मिनट भाई साहब, मैं थोड़ा सा मेरी
आप उसको बता रहे हैं कि आर्थिक आधार पर, आप रिज़र्वेशन को क्या आर्थिक पैकेज समझ लिए हैं क्या? आप उसको किसी क्या अ, गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम समझ लिए हैं क्या? गरीबी उन्मूलन कार्यक्रम के लिए बहुत सी चीज़ें हैं, समझ रहे हैं ना? उसके लिए रिज़र्वेशन की ज़रूरत नहीं होती है। गरीबी उन्मूलन करना है तो बिज़नेस खोल लीजिए, खोल लीजिए बिज़नेस, खोल के सबको नौकरी दीजिए। सारे जितने वैश्य जो हैं खोल तो रखे हैं, बड़ी-बड़ी फैक्ट्री और सब में सवर्ण काम कर रहे हैं, सबने गरीबी उन्मूलन चला तो रखा है। अब आपको इसमें क्या चाहिए? चलिए बताइए क्या बता रहे हैं आप? बोलिए।
भाई साहब आप किस काल की बातें कर रहे हैं? वो काल था, मानते हैं मानते हैं उसका उस काल का परिणाम भी भुगता है।
अरे हम इसी काल की बोल रहे हैं। इसी काल की बोल रहे हैं।
उस काल में जो गलत हुआ उसका परिणाम ये भुगता कि देश को गुलामी का दंश झेलना पड़ा।
क्या भुगता है क्या भुगता है? क्या भुगता है? हुँ। तो धर्म-करम खत्म हो गया, मंदिर सारे खत्म हो गए?
जी।
सारे मंदिर भारत के बंद कर दिए गए?
नहीं, खत्म नहीं हो गए, लेकिन अब जो आप जो जो बातें आप कर रहे हैं ना, वो वो गुज़री हुई
मंदिर जितने मंदिर हैं भारत के जितने भारत के मंदिर हैं, उसपे क्या सारे के सारे शूद्र बैठ गए हैं? कौन बैठा हुआ है?
भाई साहब अयोध्या का जो मंदिर बनना है उसमें उसमें समझ लीजिए मेन निर्णायक में जो है वो आपके अगर आप उसको कहेंगे तो वही हैं।
मंदिर के पुजारी कौन है? मैं पु- हाँ। हुँ। कौन है? कौन है कौन है?
उनका नाम मेरे दिमाग से उतर गया है, जो जो मेन ट्रस्ट जो उसकी कमेटी में जो ये निर्धारित करते हैं कि वहाँ का प- अ, पंडित कौन रहेगा वो वही है।
कौन है? हुँ, हुँ। अच्छा, अच्छा। कितने कितने लोग ट्रस्टी में? कौन अ, कौन लोग हैं?
हैं?
बताइए ज़रा, बताइए कितने ट्रस्टी ट्रस्टी में कौन लोग हैं?
अब मैं अभी अखबार में निकला, मैं नाम अभी मेरे दिमाग से नाम आप थोड़ा-सा रिस- उसमें कर लेना गूगल पर सर्च।
नहीं बताइए मुझे। नहीं, नहीं आप बताइए मुझे।
जो अयोध्या का मंदिर बनना है उसका मेन ट्रस्ट है वो हाँ, वो आप ही के लोगों में से हैं, जिसको आप
अरे भाई साहब गूगल पे सर्च नहीं, आप सर्च करके बताओ मुझे। हाँ, कौन है? अरे कोई आप लोगों में से नहीं है, 15 लोग हुए थे, उसमें 1 ओबीसी नहीं है उसमें। 15 लोग तय किए गए, 1 ओबीसी नहीं है। पूरा का पूरा ब्राह्मण बैठा हुआ है उसमें, पूरा ब्राह्मणवादी का ग्रुप बना हुआ है। आप कहानियाँ बता रहे हैं। अ, राम मंदिर क्या होता है? एक राम मंदिर अब बन रहा है, उसमें आप लगे गिनाने? आप मुझे ये बताइए भारत के जितने मंदिर हैं, टेम्पल हैं, उसके पुजारी कौन-से वर्ग के लोग हैं? बताइए।
हाँ, मैं बता रहा हूँ, अयोध्या का इतना बड़ा जो मंदिर बनना है विश्व के अंदर उसमें अ, नहीं कल उसमें आप ट्रस्ट कमेटी में आप समझिए कौन है जो जिनको जिन ये स- दिया गया है।
हुँ। हाँ, कब बन रहा है? कब कब का बन गया है? कब बना है? हुँ। अब बताइए ना, दिजाइ- दिखाइए दिखाइए ना मुझे।
मैं म- चलिए मैं अगली स्ट्रीम में पूरा डिटेल लेके आऊँगा, इस समय मेरे पास उनकी डिटेल नहीं है क्यों
दिखाइए। अरे भाई अगली स्ट्रीम क्या मैं हज़ार बार दिखा चुका हूँ यहाँ पे। हज़ार बार मैं दिखा चुका हूँ कि पूरे ट्रस्टी में एक ओबीसी का व्यक्ति नहीं था उसमें। आप मुझे यह कहानी बता रहे हैं, आप अगली स्ट्रीम में लेके आएँगे? झूठ अभी बोल रहे हैं आप अगली स्ट्रीम में लेके आएँगे?
यहाँ पे मैं अभी आपको सर्च करके दिखाता हूँ, निकलिए, आप सर्च कीजिए।
हाँ, आप सर्च कर लो। हाँ, गूगल पर सर्च करिए आप। हाँ, करिए।
हाँ।
मुझे पता होती है आपकी स्ट्रीम चल रही है, ये वाला क- अगर है तो मैं ले उसको मैं नाम लिख के रखता अपने पास।
हुँ। तो मत झूठ बोलिए ना उसको, जो चीज़ आपको नहीं पता है नहीं आप झूठ बोल रहे हैं ना, आप झूठ बोल रहे हैं।
मैं झूठ नहीं बोल रहा भाई साहब, मैं पकड़ जाऊँगा, झूठ बोलूँगा, कहाँ जाऊँगा? आज के युग में झूठ बोलना तो सबसे गलत है।
हाँ, तो झूठ तो आप सर्च करो सर्च करो आप।
अच्छा अच्छा, अब मैं दूसरी बात और कह रहा हूँ आपसे, क्या अब वही समय रह गया है जो पहले समय था?
नहीं, आप सर्च करो। हुँ। हाँ, वही समय तो है। अभी भी तो लोग मूँछ रखने पर अब नहीं है।
नहीं है भाई साहब, नहीं है।
अब बता दो मुझे कि सारे सारे अच्छा सारे मंदिर पे अच्छा ये बताओ कितने शंकराचार्य शूद्र बना दिए गए?
बहुत बड़ा परिवर्तन है, बहुत बड़ा परिवर्तन है।
बताओ, बहुत बड़ा परिवर्तन है तो।
किसने?
कितने शंकराचार्य जो हैं शूद्र बनाए गए? बताओ।
अच्छा तो मैं ज- अच्छा मैं कह रहा हूँ शंकराचार्य बनना ही ज़रूरी है, कुछ और काम नहीं है क्या दुनिया में अपना नाम करने के?
हुँ। हाँ, सुनिए सा देखिए साथियों सुन लीजिए, ये धार्मिक आधार पर ये आगे रहे हैं, धार्मिक आधार पर ये वेद पढ़ के आगे रहे हैं, वेद के पाठ पढ़ते रहे हैं, दूसरों को नहीं पढ़ने दिए। आज बोल रहे हैं कि शंकराचार्य तो हम बन के रहेंगे, तुम लोग कौन होते हो? जब मैं पूछ दिया कि कितने शूद्र शंकराचार्य बन गए, तो बोल रहा है वही आधार है। मंदिर पे सारा कब्ज़ा इनका है, जितने भारत के मंदिर हैं, सारे पे ब्राह्मण बैठा हुआ है। मंदिर की इतनी संपत्ति है कि वो जो अंबानी, अडानी भी पीछे छूट जाए, इतनी ज़्यादा संपत्ति, उस पर ब्राह्मण बैठा हुआ है। अब ये कहानी हमको एक नई कहानी सुनाने वाले कि चेंज हो गया है चेंज हो गया है। क्या चेंज हो गया है? अभी भी आप वहीं के वहीं बैठे हुए हैं।
ए- एक मिनट भाई साहब मुझे एक अपनी अपनी थोड़ी जी, जी।
हाँ, तो आप मुझे बताइए ना कि कितने कितने मंदिर कितने प्रतिशत मंदिर पे आपने शूद्रों को दे दिया अधिकार?
ठीक, मैं थोड़ा-सा देखिए मैं अपने अब मैं अपने बारे में बताता हूँ। मैं aryasamaj से जुड़ा हुआ हूँ, मैं आपको बताऊँ।
हुँ, बताइए। आप aryasamaj हैं।
मैं चित्र नहीं चरित्र की पूजा में विश्वास रखता हूँ, ठीक है ना?
हुँ, कब कब बना है aryasamaj?
मैं व्यक्ति नहीं व्यक्तित्व की पूजा में विश्वास रख मैं अभी 8-10 महीने 8-10 महीने से मैं अभी जुड़ना उसमें जाने लगा हूँ।
आप कब बना है aryasamaj?
तब से मुझे पता लगा है कि उसमें हमारे हम हम जो aryasamaj में जाते हैं, उसमें हमारे कहीं कोई जाति-वाद का कोई मतलब ही नहीं है दूर-दूर तक।
हुँ। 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 हुँ, नहीं है।
हमारे साथ वाल्मीकि लोग भी बैठते हैं, सुन लीजिए आप और जितने भी हैं जो होते हैं स- अ, आप ज- सारे लोग हमारे साथ बैठते हैं और कोई हमें भेदभाव नहीं होता किसी तरीके का।
अच्छा, हुँ, नहीं है। हुँ, हुँ।
सारे लोग सामग्री में यज्ञ करते हैं, हवन करते हैं, ठीक है ना?
यज्ञ करते हैं।
तो वहाँ हाँ, बिल्कुल करते
शूद्र को यज्ञोपवीत पहनने का अधिकार है कि नहीं?
यजमान बनाते हैं हम। अरे! यजमान बनाते हैं भाई साहब हमारे उसमें।
यज्ञोपवीत पहना है ना? अरे भाई यजमान आप बनाते हैं, मैं पूछ रहा हूँ शूद्र को आपने य- दयानंद सरस्वती ने लिखा है कि उसको उपनयन संस्कार होगा शूद्र का?
हाँ, हाँ, हाँ।
पढ़े हैं कभी? सत्यार्थ प्रकाश पढ़े हैं कभी?
हाँ, बिल्कुल लिखा है।
कहाँ लिखा है बता दो मुझे ब- बता दो मुझे कहाँ लिखा है कि शूद्र का यज्ञोपवीत होगा?
बिल्कुल पढ़ा हूँ। ब- हम तो प्रामाणिक देख रहे हैं ना भाई साहब, हमारे हो रहा है वो चीज़ आप देखें की बात आ रहे हो।
नहीं, नहीं आप प्रमाण हाँ, नहीं आप दिखाओ कहाँ लिखा है दयानंद सरस्वती ने? अरे! दयानंद सरस्वती ने जो है पहली बार अ, जो 1875 में आपका जो बना है aryasamaj, उसमें उन्होंने शूद्र को यज्ञोपवीत का अधिकार नहीं दिया, वेद पढ़ने का अधिकार दिया।
हुँ। गलत बोल रहे हैं भाई साहब, मैं मान ही नहीं सक-
अरे! आप गलत क्या बोल रहे हैं? आप दिखा दीजिए मुझे कहाँ लिखा है। अरे भाई इन्होंने विशुद्ध मनुस्मृति लिख दिया आपके aryasamaj ने। उसमें तक नहीं लिखा है उन्होंने कि शूद्रों को यज्ञोपवीत होगा। बता दीजिए मुझे क्या प्रमाण आप दिखा रहे हैं?
हमारे मुझे जो हमें यहाँ हमारे हमारे जो
आपने विशुद्ध मनुस- विशुद्ध मनुस्मृति किसने लिखा? बताइए मुझे।
जो वेदों के प्रकांड पंडित आते हैं ना, जो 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 हमें व्याख्या करते हैं, उन्होंने कभी हमें इसका वर्णन नहीं उन्होंने हमेशा यही बताया कि जातिवा- जातिवाद कभी हमारे यहाँ नहीं था।
अभी विशुद्ध मनुस्मृति हाँ, हाँ। हुँ। मनुस्मृति गलत है? मनुस्मृति गलत है आप आप बताओ मुझे मनुस्मृति सही है कि गलत है? पहले ये बताओ।
भाई साहब यहाँ कुछ ऐसा हमारे देश में हुआ जैसे हमारी कोई सोना-चाँदी की लूट नहीं हुई, हमारी संस्कृति और हमारी
हाँ, मैं मैं पूछ रहा हूँ मनुस्मृति सही है कि गलत है? पहले ये बताओ। आप aryasamaj से हो ना?
अगर उसमें ऐसा लिखा है तो गलत है, मैं बताता हूँ। अगर जात-पात की बात है तो गलत है।
मनुस्मृति गलत है? मनु- मनुस्मृति गलत है ना?
अगर जात-पात की बात आती है, उसमें भेदभाव की बात आती है, हम सब मनुष्य हैं, हम जो जानते पैदा होते सब मनुष्य हैं।
अच्छा, आपका आप अच्छा, अच्छा, अच्छा। तो सा- साथियों यहाँ पे सुनिएगा, ध्यान से दीजिएगा, ये सारी बात कहेगा बंदा लेकिन ये ये बात कहीं नहीं कहेगा कि मनुस्मृति गलत है। क्योंकि aryasamaj ने विशुद्ध मनुस्मृति लिख दी है।
भाई साहब मैंने आप गलत नहीं बोले, मैंने ये कहा गलत है।
इनको मार आ इनको नहीं गलत है?
गलत है मैंने बोला, आप गलत इंट- हाँ।
तो विशुद्ध मनुस्मृति कौन लिखा? विशुद्ध मनुस्मृति कौन लिखा?
मैंने क्या कहा, अगर उसमें ऐसी बात लिखी है तो गलत है, मैं ये कह रहा हूँ ना।
विशुद्ध अरे भाई साहब लिखा तो विशुद्ध मनुस्मृति किसने लिखा? 2600 श्लोक में से इन लोगों ने क्या किया 1400 से ज़्यादा श्लोक हटा के 1456 श्लोक हटा के अब 1200 श्लोक का एक और किताब लिख दी इन्होंने। अब बोल रहे हैं कि ये विशुद्ध मनुस्मृति है।
तो भाई कौन से aryasamaj में लागू हो रही है वो चीज़ मुझे आप बता दो।
हाँ, तो यही पूछ रहा हूँ ना मैं, कि जब विशुद्ध मनुस्मृति लिखने की क्यों ज़रूरत पड़ी?
कौन से aryasamaj में? मैं तो सामने प्रमाणिक देख रहा हूँ वो चीज़, हमारे पास सारे लोग बैठ रहे हैं हमारे साथ हम वाल्मीकि लोग आपके जितने भी होते हैं ज- हाँ, सभी लोग हमारे साथ बैठ रहे हैं।
नहीं मैं पूछ क्या प्रमाण देख रहे हो? क्या प्रमाण देख रहे हो? क्या प्रमाण देख रहे हो? प्रमाण तो ब- अरे भाई बाल अच्छा वाल्मीकि क्यों है वो? क्यों है वाल्मीकि वो?
नहीं बोलते हम तो अपना हाँ जी, हम तो अपने भाई आप लोगों ने बता दी ये बातें, हम तो कभी नहीं कहते।
हुँ। कितने आर्य समाजी कितने आप नहीं क- कहते हो ना मैं बता रहा हूँ कैसे कहते हो।
जी।
कितने आर्य समाजी नाला जाके साफ करते हैं? बताओ मुझे।
अरे! अगर हम पढ़े लिखेंगे नहीं, कुछ करेंगे तो नाला भी साफ कर लेंगे, क्या नहीं करेंगे? अगर हमें कुछ करने को
अच्छा, अच्छा देखें साथियों ये ये बोल रहे हैं कि ये पढ़ेंगे-लिखेंगे नहीं तो जाके नाला साफ कर लेंगे। भाई साहब, नाला साफ करने की भी जो जॉब है, जो वैकेंसी है, उसमें कितना फॉर्म भरते हैं? ये बताइए तो आर्यवीर।
अरे भाई साहब, अभी कितना लोग बनो भरा है जिनके बे- बेरोज़गार थे।
हुँ। हुँ। आप किसमें आते हैं? ये बताइए तो आप किसमें आते हैं? कौन से वर्ण में आते हैं?
मैं मनुष्य में आता हूँ और मैं मानता भी नहीं, जब से aryasamaj में आया हूँ, मैं कोई जात-वात नहीं मानता, नहीं मानता मैं।
अच्छा, वर्ण व्यवस्था नहीं मानते हैं। आप वर्ण व्यवस्था म- नहीं मानते, तो भैया आप क्या अ अ, देखिए स- देखिए साथियों सुनिएगा इनकी बात ध्यान से।
मैं कर्म से मानता हूँ, मैं कर्म से जो कुछ होऊँगा मैं वो होऊँगा।
आप वर्ण व्यवस्था मानते हैं कि नहीं मानते हैं?
हुँ।
पहले ये क्लियर कीजिए।
नहीं मानता।
नहीं मानते, तो ये कर्म वाला क्या चक्कर था?
कर्म और गुण से मानता हूँ खाली उसको।
क्या कर्म और गुण से क्या मानते हैं?
कर्म ये अगर मैं अच्छा पढ़ लिख गया, कोई साइंटिस्ट बन गया तो मैं ब्राह्मण की श्रेणी में होऊँगा।
हुँ। हुँ।
मैंने अगर व्यापार कर रहा हूँ तो मैं वैश्य की श्रेणी में होऊँगा।
हाँ। हाँ।
अगर मैं कोई निर्माण का काम कर रहा हूँ देश के तो मैं शूद्र की श्रेणी में होऊँगा।
हुँ। हुँ।
हैं?
तो साथियों आपने सुना इन्होंने नाक जो है घुमा के हाथ से अ, फिर दोबारा नाक पकड़ लिया। ये बोल रहे हैं कि ये वर्ण व्यवस्था नहीं मानते, लेकिन फिर कह रहे हैं कि अब मैं वर्ण व्यवस्था मानता हूँ, बस मैंने उसका आधार बदल दिया है, लेकिन मानता ज़रूर हूँ वर्ण व्यवस्था। इन्होंने जन्म की जगह कर्म लगा दिया, लेकिन मानेंगे ज़रूर वर्ण व्यवस्था। ये है aryasamaj.
मैंने गुण और
आर्यवीर ज़रा रुकें, थोड़ा-सा क्लियर हो जाने दीजिए पब्लिक को।
जो वर्ण व्यवस्था नहीं मानता है उसको चाहे जन्म हो या कर्म हो, भाड़ में झोंक देगा वो। हमको नहीं चाहिए कोई वर्ण व्यवस्था। अरे जब हम कर्म से अच्छे हैं तो हमको ब्राह्मण कहलवाने की क्या ज़रूरत है? और जब हम कर्म से खराब है तो हमको शूद्र कहलवाने की क्या ज़रूरत है? ज़रूरत क्या है उस वर्ण व्यवस्था की? लेकिन ये aryasamaj जो है, ये छुपे हुए लोग हैं, ये क्या करेंगे, वर्ण व्यवस्था मानेंगे ही मानेंगे। ये वर्ण व्यवस्था मानेंगे, ये आपको जन्म की जगह कर्म पकड़ा देंगे।
नहीं है भाई साहब, बिल्कुल नहीं है हमारे यहाँ।
अरे बिल्कुल है। एक मिनट यहाँ पे वलकराई यहाँ पे लिख रहे हैं, 4 मठ में 2 ओबीसी और 1 एससी एसटी शंकराचार्य होने चाहिए। इस पर कभी आपने चर्चा की है? कभी बात की है कभी आप कि जितने भी जो मंदिर हैं, जो लाभ का पद है हुँ।
जी, हमारे कई ऋषि मुनि ऐसे हुए हैं, अगर आप जातिवाद में लेंगे तो काफ़ी उसमें थे ओबीसी में, लेकिन वो बाद में अगर उन्होंने अध्ययन करके वो ब्राह्मण ही कहलाए।
हुँ, कौन से ऋषि मुनि हुए हैं?
वाल्मीकि वाल्मीकि ऋषि को क्या कहेंगे आप?
वाल्मीकि ऋषि कौन था? कौन था?
आप भी लोग बताते हैं कि वाल्मीकि नाम क्यों आपने करा, लेकिन वाल्मीकि हमारे सबको कितना श्रद्धेय और उनको ऊँचे स्थान दिया जाता है।
हुँ। कौन था? अच्छा उच्च दिया जाता है। कौन थे ये? बताइए तो ज़रा मुझे, वाल्मीकि कौन थे?
क्यों? हमारे ऋषि थे, हमारे हमारे लिए आदर्श हैं उनका, उन्होंने जो भी लिखा पू, पूजनीय है।
नहीं बताइए ना मुझे आप आप तो आप कैसे कह रहे हैं कि वो नीचे थे? अरे पूजनीय तो है, लेकिन हम पूछ रहे हैं कि नीचे कैसे हो गए?
नहीं, आप लोग बता देते हैं उन्हें नीचे हम नहीं बताते, हमारे यहाँ तो कोई नीचे है ही नहीं।
तो सब सबूत मिला है, सुन ही रहा हूँ।
हमारे यहाँ तो मैं ये बताया जाता है कि जो भी हमारे लिए वो सब आदमी जिन्होंने मानव के लिए अच्छे कार्य किए, सारे लोग हमारे लिए महापुरुष हैं।
हाँ, हुँ। हुँ।
वो कोई भी हो, बौद्ध हो, अंबेडकर जी हो, राम हो, कृष्ण हो, जो भी हो, जिसने भी देश
किसने? वाल्मीकि ने क्या अच्छा काम किया? क्या? नहीं, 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 वाल्मीकि अरे भाई दूसरों को ज़बरदस्ती उसमें डालकर खिचड़ी मत पकाइए, उससे आप अच्छे नहीं होने वाले। सच्चाई ये है कि आपके aryasamaj का संस्थापक भी जो था, उसका नाम जो है मूल शंकर त्रिपाठी था। मूल शंकर त्रिपाठी उसका नाम था, वो भी ब्राह्मण था आपका संस्थापक। आप कहानी सुना रहे हैं कि वाल्मीकि, वाल्मीकि, वाल्मीकि भी ब्राह्मण था, प्रचेता का पुत्र था, मानस पुत्र था, जो है प्रचेता ब्रह्मा का बेटा था, उसने खुद अपने वाल्मीकि रामायण में लिख रखा है। आप कहानी मत सुनाइए, ये पूरी दुनिया जानती है कि आपके aryasamaj का संस्थापक भी ब्राह्मण था। मैं आपसे जानना चाहता हूँ आर्यवीर कि आप किसमें से आते हैं? जनरल में आते हैं, ओबीसी क अरे भाई वो मत समझाइए हमको ये सब आपका।
कर्म से वैश्य हूँ, व्यापार करता हूँ, बिज़नेस करता हूँ।
वैश्य-वैश्य वर्ण व्यवस्था अपना कर्म वाला मत समझाइए, हम लोग सब जानते हैं। आप ये बताइए कॉन्स्टिट्यूशनल रूप से आप किसमें आते हैं? जनरल, ओबीसी, एससी, एसटी किसमें आते हैं?
कौन से जनरल में आते हैं?
हाँ, ये देखिए, ये साथियों आप समझ सकते हैं कि ये जनरल में आते हैं और ये वर्ण व्यवस्था की कोई भी गाथा गा लें, ये जनरल हैं। ये आप लोग यहाँ पे क्लियर समझ लीजिए। हाँ, अब ये जनरल में है, इनको सारी चीज़ें मिली हुई हैं, ये सामाजिक रूप से कभी पिछड़े नहीं हैं, ये आर्थिक माध्यम इसलिए बना रहे थे ताकि ये सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो लोग पिछड़े हैं, उन लोगों को हटा सके।
आपको कैसे मालूम भाई साहब?
तो यहाँ पे आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि ये जनरल वर्ग से हैं और इसीलिए ये वकालत करने आए थे आर्थिक आधार पर। अब हम इनसे जानेंगे कि ये वाल्मीकि के बारे में क्या कह रहे थे। बताइए वाल्मीकि के बारे में आप क्या कह रहे थे? बताइए ज़रा क्लियर कीजिए।
पहले मैं बताऊँ, आप हमारी आर्थिक पूछ रहे थे, क्या आपको मालूम कितनी गरीबी से गुजरे हुए हैं?
हुँ।
हमारे यहाँ वो समय रहा है कि हमें 2 मिनट की 2 वक़्त की रोटी के लिए हमारे पिताजी को कितना संघर्ष करना पड़ा है।
हम जानते हैं ना, जो जनरल वर्ग है हाँ, अरे हाँ। हाँ, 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 हाँ। आपके पिताजी को ना बाकी दुनिया तो जैसे हाथ में ये सिल्वर स्पून लेके पैदा हुई है।
क्या हाँ।
आपके पास तो 33 करोड़ भगवान थे, आपके पास तो दयानंद सरस्वती का आ ये aryasamaj है। जो परमेश्वर, परमेश्वर यज्ञ हवन करेगा तो तुरंत सोना बरस जाएगा ऊपर से। आपके पास तो भगवान भी है, हम नास्तिक लोग से आप पूछ रहे हैं कि आप 2 जून की रोटी के लिए तड़पे हैं। ये तो आपका वो वाला हाल हो गया जो वेद में कहता है कि भई हम जो है इतनी गरीबी में थे कि कुत्ते की अंतड़ी पका के खा गए। हैं भाई साहब? कुत्ते की अंतड़ी पका के खा गए गरीबी में।
आप भाई साहब देखो मतलब मीठा-मीठा गप
आपसे जो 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 नहीं मीठा-मीठा गप और कड़वा-कड़वा थू-थू की कहानी मत सुनाइए मुझे। जो मैं आपसे पूछूँगा उसका नहीं जवाब देंगे, टॉपिक बदलेंगे तब तो यही खेल होगा फिर। मैंने आपसे पूछा कि वाल्मीकि के बारे में आप क्या बताना चाह रहे थे, आप तुरंत अपना आर्थिक रोना रोना शुरू दिए। आप आर्थिक रूप से गरीब हैं, बाकी दुनिया जो है सामाजिक रूप से भी गरीब है, शैक्षणिक रूप से भी गरीब है, आर्थिक रूप से तो थी ही, तो आप जो है आर्थिक-आर्थिक रोना शुरू कर दिए। बाकी लोगों का सामाजिक और शैक्षणिक रूप से जो लोग पीछे हैं, उनकी कहानी ही आप भूल गए और सोच रहे हैं कि हम उसको भी भुला देंगे, ऐसे नहीं चलता है। आपको यहाँ बताना पड़ेगा, आप उस मुद्दे से भाग गए जब हमने ये कहा कि भैया ये जितने भी शंकराचार्य हैं, जितने भी मंदिर में पुरोहित हैं, वहाँ पे कितने एससी एसटी के लोग हैं? बताइए तो आपके aryasamaj जहाँ पे जाते हैं, वहाँ पे कितने एससी एसटी अ, आपके aryasamaj के पुजारी बने हुए हैं? हवन करा रहे हैं, बताइए तो?
पहली बात तो हमारे यहाँ पुजारी नहीं होते।
क्या होते हैं बताइए?
पुरोहित होते हैं और जो भी संस्कार कराते हैं।
पुरोहित होते हैं ना, तो कितने एससी एसटी?
मेरी बात सुनिए, जो अध्ययन कर लेता है वो हो जाएगा।
बताइए। हुँ।
मैं बताता रहा हूँ हमारे किसी व्यक्ति ने नहीं बताया जात-पात की।
भैया हो जाएगा वाली कहानी मत बताइए, कितने हैं? साथियों ये सुने इनकी कहानी, इन्होंने बोल रहे हो जाएगा, अभी तक हुआ नहीं है, हो जाएगा। ये कहानी एक स- नई कहानी सुना दी है। मैं पूछ रहा हूँ कितने aryasamaj में जो पुरोहित हैं वो एससी एसटी तबके से हैं? आप हो जाएगा वाली बात मत बताइए, अभी बताइए एक्जिस्टिंग में कितने हैं?
एक्चुअल में क्या आपको एजेंडे को जो बात सही कर सूट करती है ना, उसको सुनते हैं आप, बाकी म्यूट कर देते हैं मेरी बात को।
बताइए। हुँ। हुँ। हुँ, हुँ। तो साथियों सुना आपने, इनसे मैंने पुश क्वेश्चन पूछा कि भैया कितने एससी एसटी जो है आपके aryasamaj में पुरोहित हैं, तो इसका ये जवाब इनके पास नहीं है। ये म्यूट-म्यूट का रोना रोने लगे। इनसे मैंने समय भी दिया बोलने का और ये उसमें म्यूट रो रहे हैं। भई अगर आपके यहाँ एससी एसटी अगर पुरोहित है, वो वेद पढ़ के, वेद मंत्र पढ़ के हवन कराता है, यज्ञ कराता है, तो आप बता दीजिए, आपको बताने में क्या तकलीफ है? आप रो क्यों रहे हैं? सीधे आंकड़ा बताइए। बताइए मुझे, कितने एससी एसटी आपके यहाँ जो हैं अ, हवन यज्ञ हवन कराते हैं, पुरोहित हैं, बताइए? बताइए आर्यवीर।
हवन अगर जो कराएगा उसको पहले उसकी सारी जानकारी होना है कि वैसे ही करा देगा आप मुझे बताइए? जिसने अगर उसकी कोई स अ, जानकारी नहीं संस्कार विधि की, तो वो कैसे करा लेगा मुझे बताइए? जिसने करा कर ली, हमारे यहाँ तो पहले तो अब नाम के पीछे कोई जाति सूचक शब्द ही नहीं लगाते, हम आर्य लगाते हैं अपने नाम के पीछे।
आप समझ रहे हैं? हमारे यहाँ जो नई प्रथा चल रही है उसमें जितने भी लोग हैं अपने नाम के पीछे जाति सूचक शब्द हटाकर आर्य लगाते हैं खाली।
तो साथियों आप लोगों ने सुना, इन्होंने बता रहे थे कि वाल्मीकि समाज के साथ ये लोग उठते बैठते हैं। अभी इन्होंने एक शब्द लिया था, वाल्मीकि समाज के साथ उठते बैठते हैं इसीलिए लोग बहुत अच्छे हैं। जब मैंने पूछा आपके यहाँ कितने एससी एसटी वो पुरोहित हैं, तो अब इन्होंने एक नई कहानी पकड़ दी कि जिसको आएगा वो सीखेगा। तो भाई आप इतने दिन तक वाल्मीकि समाज के साथ उठते बैठते रहे, वाल्मीकि समाज जो है मैनुअल स्क्रीनिंग कर रहा है, वो जाकर नाले साफ कर रहा है, उसको आपने यज्ञ हवन करना नहीं सिखाया? उठे बैठे किस बात के लिए? केवल वाल्मीकि उनको कह देने के लिए, उनकी जाति बदल के उनको वाल्मीकि कह देने के लिए केवल उठे बैठे, उनको यज्ञ हवन नहीं सिखाया, मलाई के पोस्ट पर कभी नहीं बैठने देते।
एक भाई साहब बाल सभी लोग आते हैं, कोई हमारे जात-वात का कोई भेदभाव ही नहीं है, पहली बात तो समझिए।
भाई साहब आते हैं तो नहीं क- हम कह तो रहे हैं कि आपके यहाँ भेदभाव है।
हम मनुष्य मानते हैं।
अगर भेदभाव नहीं होता तो आपके यहाँ जो है, जैसे ये यहाँ पे बात आई है कि 4 मठ में 2 ओबीसी 1 एससी एसटी शंकराचार्य होने चाहिए। इस पे आपने कभी एक सवाल नहीं खड़ा किया, किसी आर्य समाजी ने कोई सवाल नहीं खड़ा किया। aryasamaj जो है मूर्ति पूजा नहीं मानता है, लेकिन भारत में इतनी मूर्तियां पूजी जाती है, आज तक aryasamaj ने एक बार विरोध नहीं किया। राम मंदिर उल्टे बनवा दिया, ये आके यहाँ पे राम मंदिर का गाना गा रहे थे। बताइए राम मंदिर में राम की मूर्ति रखी जाएगी, aryasamaj दयानंद सरस्वती ने सबसे बड़ा खंडन किया है मूर्ति पूजा का। ये बंदा जो है राम मंदिर बनवा रहे हैं। अब वहां पे भी एससी एसटी, अपने यहाँ aryasamaj में एससी एसटी को नहीं हक दिया यज्ञ हवन कराने का, और राम मंदिर में ये बोल रहे हैं कि वहां पे कौन से समिति में क्या बन गया।
क्यों भाई साहब झूठ बोलते हो आप? क्यों इतना झूठ बोलते हो आप?
तो बताइए मुझे, तो आ, तो आपने क्यों नहीं डेटा बताया?
क्यों इतना?
देखिए सुना आपने, सुन लिया आपने, ये बोल रहे हैं कि झूठ बोलते हैं। बताइए मुझे तो कितने एससी एसटी को अपने यहाँ पुरोहित बनाया आपने, बताइए मुझे। आ, कितने हम्म।
मैंने आपको बताया मेरे यहाँ जितने लोग आते हैं उनके सबके नाम के पीछे आर्य है और मैं किसी के उनसे लिस्ट लेके कौन?
आर्य है ना, तो वाल्मीकि कौन था? वाल्मीकि समाज कौन था जिसके साथ आप उठ बैठ रहे थे? उसका कैसे आपने जाति पता लगा लिया?
सब महान लोग हैं, सब महान लोग थे, अच्छे लोग थे, हैं?
कैसे पता लग गया?
हम तो नहीं मानते।
हाँ, सुन लिया आपने? इन्होंने वाल्मीकि समाज का जाति पता कर लगा के रखा हुआ था कि वाल्मीकि समाज के साथ भी इन्होंने आते ही हाईलाइटेड किया कि उनके साथ ये उठते बैठते हैं। और इन्होंने ये भी कहा कि वो जानेंगे यज्ञ हवन करना तब तो करेंगे, इसीलिए उनको आज तक हक नहीं मिला है। ये आप यहाँ पे साफ-साफ देख रहे हैं कि जातिवाद इनके, हाँ भाई साहब, जातिवाद आपके अंदर भरा हुआ है, कहीं और नहीं गया हुआ है।
गलत।
आपने सिर्फ बोतल जो है ना, बोतल बदल ली है, भीतर का मटेरियल वही है। आप बता रहे हैं अगर यहाँ पे कोई एक वाल्मीकि समाज का व्यक्ति या फिर कोई ऐसा एक एससी एसटी समाज का व्यक्ति आता जो आर्य समाजी होता, आके वो बता रहा होता कि भैया हम यज्ञ हवन कराते हैं, हम ये हैं, हमको ये हक दिया गया है, अपना पूरा चीज जाहिर करता कि कौन से मंदिर, कौन से aryasamaj के मंदिर में उसको हक दिया गया है, कहाँ पे ये है, तो फिर लोगों को समझ में आता। एक जनरल व्यक्ति जो खुद ही ब्राह्मणवादी है वो आके बता रहा है कि भाई हम हक दिए हक दिए हैं, आप पूछने पर कह रहा है कि आएगा तब तो उनको देंगे।
आप एक ही सवाल का जवाब बता दीजिए कि आपको कैसे पता चल गया कि आप लोग वाल्मीकि नहीं हम गलत नहीं बोल रहे हैं, हम बिल्कुल सही बोल रहे हैं।
गलत क्यों बोल रहे हो भाई साहब आप?
आप जवाब नहीं दे रहे हैं। आप इसी बात का जवाब दे दीजिए कि आपने कैसे पता लगा लिया कि वो वाल्मीकि समाज के साथ आप लोग उठते-बैठते हैं? बस इसी का जवाब दे दीजिए मुझे। आपने जाति कैसे पता लगा ली वाल्मीकि समाज की, कि ये वाल्मीकि समाज के साथ आप लोग उठते-बैठते हैं, आपके यहाँ जब कोई जाति नहीं है तो? इसी का जवाब दे दीजिए मुझे। बताइए आर्यवीर, वाल्मीकि समाज का जबकि आपके यहाँ कोई जातिवाद नहीं है तो?
अच्छा मुझे बताइए अब इसका समाधान क्या है भाई साहब? इसका समाधान मतलब आप सिर्फ लड़ाई लड़ाएँगे या इसको समाधान भी निकालेंगे?
हुँ। हम तो समाधान ही दे रहे हैं ना, हम तो समाधान दे रहे हैं, हम तो पहले कह ही रहे हैं, सारे मंदिर को बंद करो।
क्या समाधान है आपके पास? मुझे चलिए मैं आप समाधान सुनना चाहता हूँ।
मैं तो बोल रहा हूँ कि सारे मंदिर, सारे आर्य स- जितने नहीं मानते तो सारे aryasamaj के जितने आपने खोल रखे हैं ना aryasamaj के जो टेम्पल खोल रखे हैं या जितने भारत के मंदिर हैं, सबको आप छोड़ दो, खाली करो पहले।
ठीक, चलो मंदिर तो हम भी नहीं मान
सबको खाली करो या तो बंद कर दो या फिर उसको खत्म ही करो उसको, हटाओ उसको। पहले ये एक काम कर दो, आगे मैं बताता हूँ आगे कैसे क्या होना है। क्यों नहीं खत्म कर रहे सारे टेम्पल और मंदिर?
चलिए और इसके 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 भी कुछ और अल्टरनेट हो सकता है?
हुँ। हाँ, बिल्कुल अल्टरनेट होगा।
तो एक तो चीज़ आपने ये बताई।
हम बै- भारत जो है, भारत में जो जातिवाद आया है, भारत में जो लोग पिछड़ेपन का शिकार हुए हैं, वो आपके धर्म की व्यवस्था के कारण हुए हैं। आपके धर्म की व्यवस्था के कारण ये भारत में इस तरह की चीज़ें आई है। तो सबसे पहले धर्म में जितनी चीज़ें लिखी हैं, जो धर्म जहाँ से प्रतिफलित हो रहा है, उन चीज़ों को हटाना पड़ेगा आपको। सारे मंदिर हटाइए, जहाँ-जहाँ ब्राह्मण का कब्ज़ा है, वहाँ-वहाँ हटा के जहाँ-जहाँ ब्राह्मणवादियों का कब्ज़ा है, वहाँ-वहाँ हटा के जनसंख्या के प्रतिशत के अनुसार शूद्रों को वहाँ-वहाँ जगह दीजिए। सारी चीज़ें ऑटोमैटिकली सही हो जाएँगी।
अच्छा, भाई साहब क्या ये पंडित पुजारी ब्राह्मण होते हैं?
हुँ।
साइंटिस्ट को क्या किस नज़र से देखते हैं आप? वैज्ञानिकों को?
कौन से नज़रिए से देखें, बताइए आप?
मतलब जो वैज्ञानिक हैं, जो आविष्कार करते हैं, उनको किस न क्या मानते हैं उसको आप?
आप ही बता दीजिए। हुँ।
शूद्र?
शूद्र क्यों मानेंगे? पागल खा गए हैं क्या हम?
तो
भाई जब वो वैज्ञानिक हो गया, साइंटिस्ट हो गया, तो वो साइंटिस्ट है ना, उसको हम ब्राह्मण और शूद्र कहने वाले कौन होते हैं?
नहीं, उसको हम ब्राह्मण मानते हैं भाई साहब। उसमें मस्त
क्यों मानते हो क्यों मानते हो? यही तो आपका ब्राह्मणवाद है ना, देखा आपने साथियों? इनका ब्राह्मणवाद देख लीजिए, ये बंदा जो है अब साइंटिस्टों में ब्राह्मण घुसाना चला पहुँच गया और ये बंदा बता रहा है कि इसका समाधान क्या है। ये बंदे जो हैं वाल्मीकि समाज को वाल्मीकि बोल दिया, उनको क्यों नहीं ब्राह्मण बोले? वाल्मीकि समाज को क्यों नहीं ब्राह्मण बोले, बताओ तो मुझे? आर्यवीर? ओ आर्यवीर!
हाँ जी, हाँ जी। बत- हाँ, बता रहा हूँ ना मैं बता रहा हूँ आप मुझे
हाँ, बाल बाल बत- अच्छा आप मुझे ये बताइए कि वाल्मीकि जो समाज है, वो ब्राह्मण समाज है कि नहीं है? ये बताइए।
हाँ भाई साहब, मैं ये बता रहा हूँ कि मैंने अब तक 10 महीने के अंदर aryasamaj में कभी जात-पात की तो बात सुनी ही नहीं है। आप समझ आप जाने कैसे आप
तो नहीं सुनी है तो वाल्मीकि समाज का आपने जाति कैसे पता लगा लिया कि आप वाल्मीकि समाज के साथ aryasamaj उठता-बैठता है?
मैं हमारे यहाँ तो अगर जात-पात मानने होते तो हमारे पास बैठ के हवन क्यों कर रहे होते भाई साहब?
हुँ।
हम जनेऊ क्यों धारण किया होता?
कौन हवन कर रहा है कौन हवन करा रहा है?
सभी लोग सब लोग करते हैं। मेरे म- मेरे मोहल्ले के ही हैं वो।
कौन कर रहा है कौन कर रहा है?
मेरे से आगे मोहल्ला है, उनके भाई सब सब वाल्मीकि मोहल्ला है।
कौन कौन? वाल्मीकि मोहल्ला है आपके यहाँ, वो लोग वो लोग आपके यहाँ हवन करते हैं, तो हवन कराते भी होंगे?
उनको हाँ। हाँ, हवन करते हैं भाई।
हैं?
हवन भी कराते होंगे हवन भी कराते होंगे फिर तो?
हाँ, बिल्कुल।
कराते हैं ना आपके यहाँ?
अरे अभी आर ह- हवन कराते नहीं, हवन करते हैं आकर।
आपके यहाँ? हाँ, तो सुनिए साथियों इन्होंने कहा कि हवन करते हैं, हवन कराते हैं।
उनको यजमान भी बनाते हैं हम लोग।
अरे भाई यजमान तो हम तो कह ही रहे हैं कि आपने पूरी दुनिया को कस्टमर बना रखा है। मैं पूछ रहा हूँ कि पुरोहित पोस्ट पर कब दोगे?
अरे भाई साहब, आप इसको भी गलत समझोगे आप।
नहीं, नहीं गलत समझेंगे ना हम आपको सही चीज़ बोल रहे हैं। कस्टमर के लिए थोड़े बोल रहे हैं, हम बोल रहे हैं कि आप पुरोहित कब बनाओगे? कस्टमर तो आप मंदिर में बैठे ही हुए हो। जैसे ब्राह्मण अब फिर अंतर क्या रहा aryasamaj में और बाकी के ब्राह्मणों में? उसने भी मंदिर खोला, आपने भी अपना टेम्पल खोल लिया। इसमें आप पुरोहित बन के बैठ गए, उसमें वो पुरोहित बन के बैठ गया। दोनों जगह एक कह रहा है जन्म से, एक कह रहा है कर्म से, आप बैठे तो दोनों हो भीतर, हैं? हम तो कस्टमर हैं ना हमेशा, हमें कब बनाओगे पुरोहित? हम ये पूछ रहे हैं, इसका जवाब आप नहीं दे रहे हो। बताओ हम लोग कब कस्टम वो बनेंगे, पुरोहित कब बनेंगे?
तो पुरोहित भाई साहब बनने के लिए उसके संस्कार विधि तो सीखनी पड़ेगी, जो सीखेगा वो बन जाएगा।
हुँ। इतना दिन से 10 साल से आप बैठ रहे हैं, भाई 10 साल से आप बैठा रहे हैं साथ में आज तक उनको संस्कार ही नहीं सिखाए, फिर क्या बात के आप उ- साथ में उठ बैठ रहे हैं?
उसके लिए हम क्या क्ला- उसके लिए क्लास थोड़ी ना चल रही कोई। हवन करना अच्छा हवन करना आप क्या समझते हैं कि ज- 1 दिन में सीख जाता है आदमी?
हुँ। हुँ। अरे तो 10 साल बहुत होता है।
कितने साल अग- हाँ, कितने सालों में सीख पाता पूरी विधि करना?
कितने साल होते हैं? अच्छा वाल्मीकि समाज कब बना है बताइए तो मुझे? कब बना है? aryasamaj कब बना है?
1800 कुछ में बनाया 75 में।
1875 1875 से आज सन 2022 के बीच में कितना अंतर है? कितना साल हो गए?
हाँ, तो अब बनाओगा भाई साहब, मैं तो 10 महीने से जुड़ा हूँ, लेकिन मैं ये जानता हूँ, मैं भी पहले ये सब पौराणिक था।
अरे भाई ये बताइए डेढ़ सौ डेढ़ सौ साल में आप डेढ़ सौ साल में किसी को हवन करना नहीं सिखा पाए?
सब ये मूर्ति पूजा वगैरह करता था। हुँ। अब मैं देखूँगा ना, ऐसा तो हुआ नहीं होगा जब जोड़ रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो सिखाया होगा भाई साहब, ऐसा तो हो ही नहीं सकता।
भारत के 85 प्रतिशत द- अरे भाई 85 85% जनसंख्या को देश की 90% जनसंख्या को आप आज तक सिखा ही नहीं पाए हवन करना, डेढ़ सौ सालों में।
भाई साहब 10 महीने में मैंने इतना कुछ सीख लिया कि मैं जाति व्यवस्था भूल गया, आप समझिए।
हैं? आप आप ब्राह्मण हो ना, आप नहीं भूले हो ना, आप तो आते ही यहाँ पे आप तो आते ही यहाँ पे बोले हो।
नहीं ब्राह्मण हूँ मैं।
आप तो साइंटिस्ट को ब्राह्मण बता रहे हो। आप जो है वाल्मीकि समाज बता रहे थे, आप वाल्मीकि को आप बता रहे थे कि वो नीचे जाति के थे, आप बोल रहे थे कि उनका हम पूजा-पाठ करते थे, जबकि वो वो तो ब्राह्मण था।
अब आप मेरी आप सुनेंगे?
उम, वाल्मीकि जो है वो तो ब्राह्मण था, उसको आप नीच बता रहे थे।
मेरा बच्चा मेरा बच्चा सुनिए, सुनिए, मैं अपने मैं अपने ऊपर उदाहरण देके बोल रहा हूँ आपको।
हुँ। हुँ।
मेरा बच्चा अगर जीवन में कुछ नहीं कर पाता है और वो अपने निर्माण कार्य या इसमें रहता है, तो वो मेरा बच्चा भी मैं कितना भी बड़ा ब्राह्मण सही, मेरा बच्चा शूद्र ही कहलाएगा कर्म से और गुण से।
हुँ। अच्छा जी, तो आपके विशुद्ध मनुस्मृति में तो भई अच्छा जी।
मेरा बच्चा अगर पढ़-लिख जाता है, कुछ अच्छी बन जाता है, साइंटिस्ट बन जाएगा, तो वो मेरा बच्चा ब्राह्मण हो जाएगा।
अच्छा ब्राह्मण हो जाएगा तो आप आपके विशुद्ध मनुस्मृति अच्छा जी।
ठीक है ना? मेरा बच्चा अगर बलिष्ठ हो गया सेना में सेना में अपनी सेवा देगा या रक्षा के लिए से देश के काम करेगा, वो वो क्षत्रिय हो जाएगा।
हुँ। अच्छा जी।
समझ रहे हैं आप? ये मैं इस पद्धति को मानता हूँ।
अ, सम- समझाइए समझाइए ज़रा समझाइए आज हम समझेंगे, समझाइए।
हाँ, तो मैं समझा रहा हूँ। मुझे जो समझाया गया aryasamaj में वो यही समझाया गया।
समझाइए। हुँ, समझेंगे, समझाइए, बताइए क्या-क्या समझाया गया?
हाँ, मैं बता रहा हूँ ना, मुझे यही समझाया गया कि जाति व्यवस्था कर्म और गुणों से होती है। अगर कोई व्यक्ति व्य- व्यक्ति जीवन में अगर अ, जिसे आप शूद्र कहते हैं, जीवन में जो निर्माण का काम करता है, अगर उसका बच्चा पढ़-लिख कर कुछ अच्छा बन जाता है, साइंटिस्ट बन जाता है, इंजीनियर, तो वो ब्राह्मण हो गया, कर्म और गुण से, वो शूद्र नहीं रहा। अगर उसने अपने अ, जीवन में अपने आप को इतने इस लायक बनाया कि देश सेवा कर पाए, तो वो क्षत्रिय हो गया।
और जिसने अर्थव्यवस्था को सँभाला वो वैश्य हो गया। इस व्यवस्था को मैं मानता हूँ। अब चाहे वैश्य का बेटा कुछ नहीं कर वो भी शूद्र हो जाएगा, ब्राह्मण का बेटा अगर कुछ नहीं कर पाया जीवन में, तो वो भी नीचे शूद्र हो जाएगा और उसने पढ़ लिया तब वो ब्राह्मण है। कोई जाति से नहीं कि नहीं ब्राह्मण का बेटा ब्राह्मण, ये हमारे यहाँ नहीं बताया गया हमें।
और कुछ बोलना है, बस इतना ही बोलना है।
हुँ, तो इस पद्धति को हमें समझाया गया, 10 महीने में मैंने ये समझा है, aryasamaj में जाकर और अब मुझसे पहले जो लोग जुड़े हुए हैं और वो कितना जानते होंगे और इसीलिए मैंने अपना नाम भी ये अपने जो जाति-वाति का नाम हटा के जो मैंने लगाया हुआ है, लेकिन मैंने अपना नाम अपने बच्चे के स्कूल का नाम आर्य ही लगवाया उसका जो भी एडमिशन कराया मैंने। मैंने कोई जाति सूचक शब्द उसके नाम के पीछे नहीं लगाया। और मुझे मिला श्रेष्ठ।
आर्य मतलब क्या होता है? आपके नाम से ही झलक रहा है कि आप अपने को श्रेष्ठ बता रहे हैं। यही तो खुद ही अपने आप में रेसिस्ट है। ये अपने आप में ही रेसिस्ट है कि अप आप अपने आप को ही, अपने बच्चे को ही श्रेष्ठ बता रहे हैं। आपके मनुस्मृति में लिखा हुआ है कि आपके यहाँ जो बच्चा जन्म लेता है 10 से अ, 12 दिन के अंदर जो उसका नामकरण होता है, उसमें ब्राह्मण के बच्चे का नाम ब्राह्मण हो जाए। ये आपके मनुस्मृति कहती है। क्षत्रिय का बच्चा जो है उसका क्षत्रिय के अनुसार नाम होगा। जो शूद्र का बच्चा होगा उसका शूद्र के अनुसार नाम होगा। और जो और जो अरे भाई साहब, ये आपके विशुद्ध मनुस्मृति में भी लिखा हुआ है।
गलत गलत बता रहे हैं आप ये।
ये मैं कोई गलत-वलत नहीं बता रहा हूँ, आप शांति से सुनिए इस मेरी बात को। आपने जितनी देर कहा मैंने सुना चुपचाप, आप सुनिए मेरी बात को। आपके यहाँ वैश्य के बच्चे को वैश्य जैसा नाम बताया गया है और ये विशुद्ध मनुस्मृति में भी है। जब आपके यहाँ इस बात को ये एक्सेप्ट कर रहे हैं कि 10 दिन के बच्चे का नाम ब्राह्मण वाले बच्चे का नाम जो है ब्राह्मण सूचक नाम होगा, शूद्र का निंदा सूचक नाम होगा, तो कैसे आप कह रहे हैं कि कर्म के आधार पर आप ब्राह्मण और शूद्र मान रहे हैं? हो ही नहीं सकता। अब मानने की क्या ज़रूरत है? आज की डेट में जब आप अपने को आर्य नाम रख रहे हैं, अपने बच्चे का एक रेसिस्ट नाम रख रहे हैं, अब ये तो वैसा हो गया कि ब्लैक को लोग काला समझते हैं, तो व्हाइट जो है अपने बच्चे का नाम रखे कि मिस्टर व्हाइट, कहे कि हम व्हाइट हैं।
अब मैं कहूँ
वो अपने को श्रेष्ठ बता रहा है क्योंकि पूरी दुनिया को उसने व्हाइट व्हाइट बता रखा है। ये व्हाइट है अ, ये कहते हैं कि अ, ब्लैक हिस्ट्री, ना ब्लैक के नाम से उसने इतना खराब वर्ड कर दिया है कि अब उसको लोग हिस्ट्री भी ब्लैक लग रही है, मतलब खराब कुछ खराब हिस्ट्री होगी, ब्लैक हिस्ट्री, नाम ही खराब कर दिया। तो ज अगर आप आर्य हैं तो इसका मतलब कि फिर कोई शूद्र भी होगा। जब आप अपना नाम आर्य रख रहे हैं तो फिर कोई असुर भी होगा, कोई शूद्र भी होगा। हैं जी भाई साहब, बताएँ तो ज़रा आर्यवीर।
हाँ जी, हाँ। हाँ भाई साहब, क्या आपने पूछा कि आर्य नाम क्यों रखा है ना?
हुँ, क्यों रख रहे हैं?
आर्य नाम में क्या आर्य नाम आर्य नाम जो व्यक्ति आचरण से, व्यवहार से सबसे श्रेष्ठ होता है, उसको आर्य ही कहा जाता है।
हुँ। हुँ। हुँ।
हमारे यहाँ सारे लोग पहले आर्य थे, जम्बू द्वीपीय भरत खंडे आर्यवर्ते अंतर्गते यही बोला जाता था ना संस्कृत हैं?
खराब कौन होता है? खराब कौन होता है? खराब कौन होता है?
जिसका आचरण खराब, व्यवहार खराब, आचार-विचार गलत, वो गलत।
किसका खराब होता है?
जो भी आदमी हो, कोई मतलब नहीं उसका को सब में ब्राह्मण में भी हो सकता है।
नहीं, किसका खराब होता है बताइए ना मुझे आप? पूरा क्यों नहीं बता रहे हैं?
मैं कह रहा हूँ जी किसी का भी हो सकता है, वो वो अनार्य होगा, वो आर्य हो ही नहीं सकता जिसका आचार-विचार, खान-पान सब गलत होगा, वो अनार्य होगा और जो इस बातों में सही होगा वो आर्य होगा।
नहीं, अना- अच्छा अनार्य कौन है? हाँ, तो बताइए ना मुझे अनार्य कौन है?
अनार्य जिसके आचार-विचार, व्यवहार गलत होता है वो अनार्य है।
हुँ। किसका होता है? किसका गलत होता है?
अब आपकी अब मैंने आपको एक लाइन में सारी बात समझ ली समझा दी कि जिसका आचार-विचार, व्यवहार
नहीं, नहीं, आप बताइए ना मुझे किसका कल किसका गलत किसका होता है? भारत में जो लोग रह रहे हैं आपके हिसाब से आपके हिसाब से कौन लोग अनार्य हैं?
जो भी होगा, जो भी इस श्रेणी में आएगा।
बताइए तो ज़रा मुझे।
मैंने आपको अरे आप एक मैंने एक सिद्धांत बता दिया आपको, जिसका आचार-विचार, व्यवहार
नहीं, सिद्धांत आपने नहीं बताया। आपने कह दिया है कि जो अच्छा है उसको हम ब्राह्मण कह दें। तो मैं ये मुझे ये बताइए कि बाबा साहब अंबेडकर कौन थे?
नहीं, नहीं, नहीं। ब्राह्मण आचार-विचार से भी ब्राह्मण होना चाहिए, जाति से नहीं।
मैं पूछ रहा हूँ कि अभी जो मुर्मू बनी हैं अ, जो राष्ट्रपति बनी हैं मुर्मू, वो क्या हैं?
हुँ, हुँ। हुँ, हुँ।
वो क्या हैं? वो कौन से वर्ण की हैं?
आदिवासी हैं।
देख लीजिए, स- सुना साथियों आपने? वो जो है राष्ट्रपति भी बन के आदिवासी हैं। आइए महोदय जो हैं ये ये आपने अरे आपके भाषा में नहीं, मैंने आप ही के भाषा देखिए ये बदलिए मत आप मुझे।
तो मैं ये आपकी भाई साहब भाषा में मैंने आपको पहले ही बता दी, ये आपके लिए भाषा में है।
अभी तो आप साइंटिस्ट को भी ब्राह्मण बता रहे थे। अब वो अ, अब बताइए तो मुझे अब बताइए तो मुर्मू कौन है फिर? जो राष्ट्रपति बनी हैं?
हाँ, देश का हमारे सम्मान है, गौरव है हमारे लिए।
हाँ, कौन है? कौन से वर्ण की हैं?
हर व्यक्ति के लिए, देश के।
उ- बताइए ना कौन से कौन से वर्ण की हैं?
भाई साहब ये वर्ण व्यवस्था पर आप क्यों इतना फ़ोकस करते हैं, जो कि बहुत पुरानी गुज़री बातें हो चुकी हैं।
आ दे स- देखा देखा साथियों आपने? ये सुन लिया आपने? अब जब ये बात अभी तक अपने को ब्राह्मण-ब्राह्मण इनको बताया गया है, सब बात कर रहे थे। अब एक महिला की जब बात आ गई कि एक महिला राष्ट्रपति बन गई हैं, वो कौन से वर्ण में आएगी, अब इनके मुँह से निकल नहीं पा रहा है कि उनको ब्राह्मण कह दें। ये पहले उन्होंने आदिवासी ये रुक जाइए, मुझे बोलने दीजिए।
क्या आपके लिए ये गौरव का विषय नहीं क्या आर आपके लिए गौरव का विषय नहीं है ये?
न अन- अरे अरे भाई साहब गौ- गौरव-औरव की बात ही नहीं है। मैं पूछ रहा हूँ वो कौन से वर्ण में आएँगी आपके अनुसार? तो आप उसका जवाब नहीं दे रहे हैं। आपने 2 बार मुद्दा बदल दिया लेकिन आपको ये लेने में, बताने में आपको शर्म महसूस हो रही है कि जो मुर्मू जी हैं उनको आप किस वर्ण में बताओगे? कौन से उसमें आती हैं? बताओ तो ज़रा मुझे कौन से वर्ण में आएँगी मुर्मू जी?
मुझे मनुष्य को मनुष्य कहने में कोई शर्म नहीं है, पहली बात तो आप ये बेसिक बात समझो मेरी।
आप उस समय से क्यों क्यों रट- रट्टा मार रहे थे उस समय से कि आप वैश्य हो और ब्राह्मण और वर्ण व्यवस्था कर्म के अनुसार क्यों समझा रहे थे?
मैं
अब जब कर्म की बात आ गई अरे भाई रुक जाओ ना, मुझे बोल लेने दो।
तो भाई साहब
अब जब बात आ गई अ, राष्ट्रपति मुर्मू जी की तो उनके वर्ण बताने में आपको क्यों शर्म महसूस हो रही है? बताओ तो वो कौन से वर्ण में आती हैं? कौन से वर्ण में आएँगी?
मैंने आपको क्या समझाया, aryasamaj में मुझे कभी नहीं बताया गया ये चीज़।
नहीं समझ जाओ। नहीं बताया गया कि वर्ण क्या होता है?
10 महीने के अंदर मैं जुड़ा हूँ आप समझिए और
स्त्री का वर्ण बताया गया है? स्त्री का वर्ण बताया गया है?
हाँ, यत्र पूज्यन्ते नारी रमन्ते तत्र देवता।
अच्छा बताया गया है?
नारी ना, नारी नारायणी कहा गया।
और उसके पहले अच्छा पूजा का क्या मतलब बताया गया है?
हाँ, पूजा गुणों की होती है,
गुणों की होती है, ये इसका मतलब पढ़े ही नहीं हो।
पूजा गुणों की होती है।
कौन से किताब से ये डायलॉग मारे थे बताओ तो ज़रा मुझे, कौन से किताब से ये?
ये मेरे जो विद्वान आते हैं ना aryasamaj के, जिन्होंने मनुस्मृति, वेद, उपनिषद का अध्ययन किया हुआ है, वो जो व्याख्या
हुँ, हुँ। हाँ। हाँ, सुने सुनिए साथियों, बस, बस, बस रुकिए यहाँ पे। इन्होंने कहा कि जिन्होंने मनुस्मृति का अध्ययन किया है इनके aryasamaj. aryasamaj एक ऐसा समाज है जो मनुस्मृति को बचाता है साथियों। इनकी पूरी कहानी समझिए ज़रा ये। ये मनुस्मृति का डायलॉग यहाँ पे सुना रहे थे, यत्र नार्यस्तु पूज्यन्ते तत्र रमन्ते देवता। अब बोल रहे हैं गुणों के अनुसार। इनके मनुस्मृति में लिखा हुआ है और इनके जो विशुद्ध मनुस्मृति लिखा हुआ है, उसमें भी ये बात लिखी हुई है कि यहाँ पूजा का मतलब वस्तु है, जो हम गिफ्ट देते हैं। किसी स्त्री के पूजा की बात नहीं चल रही है, दहेज की बात चल रही है, इनके विशुद्ध मनुस्मृति में लिखा हुआ है। और ये महोदय जो है यहाँ पे एक दूसरी कहानी बता रहे हैं कि गुणों की पूजा की जाती है। भाई एक स्त्री की शादी हो रही है, उसके पति और पिता जो हैं उसके बारे में वहाँ पे बात चल रही है कि उसकी पूजा की जाती है जब हम उसको कुछ उपहार देते हैं, कुछ कपड़ा-उपड़ा भेंट दे दोगे जब उसकी शादी होगी, कुछ दहेज में दे दोगे, उसकी बात चल रही है, उसको पूजा करना कहा जा रहा है। स्त्री की पूजा मतलब स्त्री को कुछ कपड़े दे देना शादी विवाह में, उसको कहते हैं। तो महोदय आपने अपनी विशुद्ध अ, नहीं गलत क्या गलत बता रहे हैं?
गलत बता रहे हैं, बिल्कुल गलत आप।
बता दीजिए मुझे। कह दीजिए कि आपके विशुद्ध मनुस्मृति में नहीं लिखा है ये बात। बोल दीजिए, अपना विशुद्ध मनुस्मृति खोल के दिखा दीजिए। अगर मैं झूठ होऊँगा आप हाँ, क्या बता नहीं, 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 ऐसा ऐसा आपसे मुँह से नहीं सुनेंगे।
हाँ, मैं मैं आपको वैसे ही बता दे रहा हूँ, इतना तो सुन के भी कुछ ज्ञान हो जाता।
आपकी विशुद्ध मनुस्मृति खोल के दिखाओ मुझे। अगर मैं गलत हुआ तो 1 लाख रुपए आपको इनाम दे दूँगा मैं, यहीं पे दे दूँगा इनाम। आप मुझे विशुद्ध मनुस्मृति खोल के दिखा दो बस। आपके विशुद्ध मनुस्मृति में नहीं, नहीं, आपके विशुद्ध मनुस्मृति में ये लिखा है कि नहीं लिखा है?
मैंने जितनी भी अपनी मेरी,
आपके यहाँ पूजा का मतलब साफ-साफ लिखा है।
अच्छा, क्या आप इस बात को मानते हैं कि हमारे यहाँ, आप इस बात को मानते हैं कि हमारे यहाँ बहुत से शास्त्रों को एक मैक्स मुलर करके एक, एक व्यक्ति था, उसने उसका गलत इंटरप्रेट किया वेदों का।
देखिए स अब मुद्दा बदल रहे हैं। अरे आपके दयानंद सरस्वती ने गलत इंटरप्रेट किया है। आपके दयानंद सरस्वती का अभी खोल के दिखाना शुरू कर दूँगा, आपके दयानंद सरस्वती ने कुछ गलत इंटर किया।
बिल्कुल दिखाइए, अब दिखाइए, मैंने आप सरस्वती का दिखाइए मुझे, मैं मान लूंगा, क्योंकि मैं उनकी एक बात का आज तक गलत नहीं समझ पाया, आप कैसे बता दोगे, मैं समझाइए।
अच्छा। अच्छा। अच्छा, अच्छा। हुँ, हुँ। अच्छा, ये जो है उनकी बात को गलत नहीं स अच्छा, सत्यार्थ प्रकाश किताब खोलते हैं ना, 1 मिनट उनका किताब खोलते हैं।
सत्यार्थ प्रकाश से मुझे समझाइए अब आप। हाँ, सत्यार्थ प्रकाश को खोलिए। हाँ, फिर मुझे, मैं नोट कर रहा हूँ ना, मैं अपने मंदिर में पूछ लूंगा उनसे जो भी विद्वान आते हैं।
खोल देंगे आप बिल्कुल। हाँ, अरे विद्वान क्या आप किताब खोलो ना आप किताब खोलो ना आप सीधे-सीधे।
मुझे, मैं नोट कर रहा हूँ आपकी बात। हाँ, नहीं मेरे पास नहीं है कुछ भी, मैं तो सिर्फ हाँ, फिर आपका झूठ सच बताऊंगा, आप कितना झूठ और सच बोलते हैं।
इतना डरने की क्या ज़रूरत है? अगले अगले में जो है। हाँ, हाँ। अच्छा जी, अच्छा जी, इनको झूठ सच बोलते हैं, अभी दिखाता हूँ अभी आपको।
हाँ,
ये शेयर करता हूँ ज़रा दयानंद जी का यजुर्वेद भाष्य पढ़ते हैं हम लोग। हुँ, पढ़ें ज़रा तो ये क्या लिखा हुआ है।
मैं अपना चश्मा लाऊं, थोड़ी सी मेरी पास की नजर भी कमजोर है।
अच्छा जी, यज्ञ हवन लगता है ठीक से किए ठीक से नहीं किए हैं।
चश्मा देना बेटा। बेटा चश्मा दो। दयानंद कृत यजुर्वेद भाष्य, इसमें नंबर क्या है इसका?
यजुर्वेद अध्याय 25 मंत्र संख्या 7 बिल्कुल उन्हीं ने जो लिखा है एज़ it is लिखा हुआ है।
अध्याय एक मिनट, ट्वेंटी फाइव, हाँ वही
हाँ, नोट कर लीजिए आप। हुँ, मंत्र 7।
मंत्र सेवन, ठीक।
हुँ।
हाँ क्या है? हे मनुष्यो, तुम मान मांगने से पुष्टि करने वाले को स्थूल गुदेंद्रियों के साथ वर्तमान क्या है?
प
अंधे गुदेंद्रियों के साथ वर्तमान विशेष कुटिल सर्पों को आंतों से जली नाभि के नीचे के भाग से अंडकोश को अंडों से घोड़े के लिंग और वीर के संतान आंडो।
अंडों नहीं आंडों से, अंडकोष को आंडों से, हाँ, आंडों से।
अच्छा।
पढ़िए आगे।
बस इनसे इतना लिंग और वीर्य से संतान को, पित्त से भोजनों को, पेट के अंगों को, गुदेंद्रियों और शक्तियों से ये क्या है?
हुँ। सि सिखावटों को निरंतर लो।
सिखावटों को निरंतर ले आओ।
हुँ, लेओ लेओ ले
ले आओ।
लेने के लिए बात कर अब ये बताइए ये इसका क्या मतलब है?
ठीक। अच्छा, सत्यार्थ प्रकाश और मुझे बताइए, आप बता रहे थे कि सबसे ज्यादा मैं सत्यार्थ प्रकाश का ही मैंने चर्चा ज्यादा सुना है।
अरे अ, तो ये क्या हो गया? ये यजुर्वेद भाष्य जो है आपके दयानंद सरस्वती का है ना और कुछ दिखा दूँ क्या अ, इ इसी का ही?
भाई सबसे ज्यादा उनका सत्यार्थ प्रकाश की ज्यादा चर्चा चलती है कि सत्यार्थ प्रकाश के लिए सबसे ज्यादा जो बदलाव करे बाबा रामदेव भी, क्योंकि चर्चा करते हैं उनकी कि आज जो भी कुछ है वो उन्हीं के अनुसरण अनुसरण करके बने हैं।
अ, वो भी दिखा दूँगा। अच्छा जी।
अपने वो प्रवचन में बता कई बार बता चुके हैं।
अच्छा जी।
भगत सिंह की मैंने जीवनी पढ़ी, उसमें भी सत्य प्रकाश का था जिक्र था।
वो
लाला लाजपत राय की पढ़ी, उसमें भी था। चंद्रशेखर आजाद की में भी था।
हुँ, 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 हुँ। वो इतने आपके दयानंद सरस्वती इतने विद्वान थे, इतने ज़्यादा विद्वान थे, इसमें उन्होंने लिख दिया, दिखाता हूँ क्या लिख दिया।
तो
ये किताब ज़रा एक बार आप पढ़िएगा ध्यान से। आपको जो है हाँ, उसी का दिखाता हूँ उसी का दिखाता हूँ, आपका है ये एक-एक करके आते हैं।
उसको दिखाइए, सत्या सत्यार्थ प्रकाश साहब दिखाइए थोड़ा हाँ हाँ।
ये देखें ये अ
नहीं, सत्यार्थ प्रकाश समुल्लास है, ये कहाँ है?
अरे भैया सब अरे भाई समुल्लास है तो देखिए ना ये द्वितीय सर सत्यार्थ प्रकाश द्वितीय खंड, ये तीसरा, चौथा सत्यार्थ प्रकाश अंतर्गत भूमिका की सभी सारी चीज़ की समीक्षा की गई है इसमें।
चौदह समुल्लास है उसके अंदर। हाँ हाँ हाँ। हाँ इसमें है।
ये आपको जो किताब दिखा रहा हूँ ना सत्यार्थ प्रकाश पर ही पूरा का पूरा है।
अच्छा। हम्म।
ये आपका दयानंद का काम शास्त्र न नस्ल भेदी अ, दयानंद 400 पेज ये मैं एक-एक करके दिखा रहा हूँ ना आपका उसी में से दिखा रहा हूँ।
ये महर्षि दयानंद वाली लिखी हुई है, कोई और है क्या?
अरे भाई ये जो मैं दिखाया हूँ, जो इसमें लिखा हुआ है कि दयानंद सरस्वती ने, वो पूरा ए टू ज़ेड वही बात लिखा हुआ है। एक भी शब्द इसमें जो है अ, नहीं वो किया गया है, चेंज नहीं किया गया है।
मैं तो भाई साहब आपको इतना बता कि मैं दस महीने से जुड़ा हूँ, इससे अच्छा मुझे कहीं नहीं लगा।
हुँ, हुँ।
जहाँ बिल्कुल जात पात की कोई बात नहीं, किसी ऊंच नीच की बात नहीं, समझ रहे हैं आप?
हाँ, तो उसमें कहाँ मौका कहाँ दिया गया है? आप जुड़े हैं ना उसमें, उसमें मौका कहाँ दिया गया है?
हाँ अभी और जुड़ा दस महीने में तो अभी तक मुझे एक चीज ऐसी नजर नहीं आई कि जिस पर मैं उंगली उठा सकूं।
वहाँ पे एससी-एसटी वहाँ देखें मेरी मेरी भी बात नहीं उठाएँगे ना क्योंकि आप जनरल वर्ग से आते हैं और जनरल वर्ग जो हाँ भाई, यही चक्कर है ना, यही चक्कर है।
अरे नहीं भाई साहब, मैं इस, आप अब आप ये जबरदस्ती जबरदस्ती थोप रहे हैं मेरे ऊपर ये चीज आप।
ज़बरदस्ती क्या है? तो बता तो क्यों नहीं आप बता दें मुझे?
अब मैं आपको बताऊं, मेरे सारे मैं आपने बताऊं किसी भी मैं उसको जात पात से मा- जो जो विचारों से अच्छा है मैं उसको अच्छा मानता हूँ।
आपने क्यों नहीं एससी-एसटी को उन्होंने अपने यहाँ पुरोहित रखा है?
मैं जात पात को तो कूड़े में फेंकता हूँ, क्योंकि इस जात पात की वजह से मैंने जो इतिहास पढ़ा है उसकी वजह से हमें बहुत बड़ी हानि हानि उठानी पड़ी है।
हुँ। आप फेंकते हैं ना? कर लीजिए। अच्छा, अच्छा अच्छा ये ये वाला पढ़िए ज़रा, ये दयानंद सरस्वती का यजुर्वेद
यजुर्वेद भाष्य
ये भाष्य 6 यजुर्वेद नोट कर लीजिए, 21 चैप्टर 60 मंत्र है।
हाँ, नोट ही कर रहा हूँ, नोट
इसमें ये अर्थ क्या लिख रहे हैं उसको ज़रा एक बार पढ़िए।
तो ये हम्म।
हुँ, ये पढ़िए यहाँ से, हे मनुष्यों।
हे मनुष्यों, प्राण और अपान के लिए दुख विनाश करने वाले छेरी आदि पशु से वाणी के लिए मेढक से और परम ऐश्वर्य के लिए बैल से भोग करें।
हुँ, अब ये बताइए कि ये भोग करने की बात कर रहे हैं, बैल से आदमी क्या भोग करेगा और मेढ़ा मेढक से क्या भोग करेगा, छेरी से क्या भोग करेगा?
तो हम बैल से तो खेती में भोग कर लेगा उसका।
तो लिखना चाहिए ना कि खेती करे बैल से, बैल से भोग करने का क्या मतलब है?
अब हो सकता है किसी ने ये कुछ किया हो तो उसमें कुछ शब्द भूल भी गया हो सकता है। पशु आदि से भोग करने का मतलब तो हाँ।
नहीं, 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 एक चेक अरे भाई साहब इसमें एक शब्द अलग नहीं है, ये जो ये ये आपको वो अलग चीज़ है, ये तो उनकी व्याख्या की जा रही है जो इनके शब्द हैं, ये ऊपर जो शब्द है ना वो एक्ज़ैक्टली आपके दयानंद सरस्वती के शब्द हैं।
अच्छा, और आगे क्या है इसमें? स्वामी
ये तो नीचे आप पढ़िए, पढ़ लीजिए पढ़ना चाहते हो तो।
अच्छा, स्वा, स्वामी जो दयानंद जी थे वो गुजराती थे, पता है आपको?
हुँ। भई गुजराती से हमको नहीं मतलब है, उन्होंने जो अनुवाद उनकी सत्यार्थ प्रकाश में अवेलेबल है, वो यही है।
उसका अनुवाद किसी और ने उनके उन्होंने उसमें अब मेरे को समझ में नहीं पता छेरी क्या है, मैं तो पूछूँगा अब ये चीज, मैं तो नोट किया आप।
अच्छा छेरी मतलब क्या होता है? छेरी मतलब क्या होता है ये? मैं बता देता हूँ, छेरी मतलब बकरी होता है।
हम्म। अच्छा, छेरी बकरी।
हुँ, अच्छा ये मेढ़ा, मेढ़ा का क्या भोग करेंगे? मेढ़ा तो मेढक होता है। अगर दयानंद सरस्वती जो है
अब मैं ये पूरी तरह से ना उनसे समझूँगा, क्योंकि जो जो संस्कृत के विद्वान हैं, जो जानते हैं, जिन्होंने व्याकरण शास्त्र पढ़े हुए हैं, वो समझा सकते हैं इसको सही।
आप अच्छी तरह से समझिए कि आप आप हाँ, हाँ, उनसे पढ़िए ना आप उनसे पढ़िए कि दयानंद सरस्वती भाष्य कह रहे हैं कि हे मनुष्यों, प्राण और अपान, अपान <laughs> मतलब क्या होता है?
हम्म। नहीं, बिल्कुल बिल्कुल। अब मैं इतना संस्कृत का विद्वान तो नहीं हूँ तो मैं पूरा जान, क्योंकि बड़ी क्लिष्ट भाषा है इसमें।
अपान मतलब अपान मतलब अब देख लीजिएगा लोग अपान वायु कहते हैं, मतलब कि जो लोग फार्टिंग करते हैं उसको भी अपान वायु कहते हैं। अब ये लिख रहे हैं कि प्राण और अपान के लिए दुख विनाश करने वाले छेरी आदि पशु से।
हम्म हम्म हम्म।
अब ये बताइए छेरी बकरी की बात, अब वाणी के लिए मेढ़ा मेढक से।
हम्म।
अच्छा ये किताब जो है ना, ये आपके जो सनातनी लोग हैं, सो कॉल्ड सनातनी, उन्होंने इसकी समीक्षा किया है। उनकी ज़रा समीक्षा नीचे पढ़ दीजिए। ये स्वामी कामानंद जी
सनातनी तो भाई साहब सभी हैं, आप भी सनातनी है, मैं भी सनातनी हूँ।
हम नहीं है, हम लोग सनातनी नहीं है ना। हम लोग भारत के हम लोग भारत के हाँ, नहीं कैसे सनातनी है कैसे सनातनी है?
नहीं सनातनी हो भाई साहब, आप मानो या ना मानो,
बता दीजिए मुझे कैसे सनातनी है?
जो सनातनी ऐसे है जो शुरू से लेके अंत तक है वो सनातनी है,
हुँ। कैसे शुरू से अंत तक हम लोग हैं? हम तो जन्म लेते हैं, मर जाते हैं।
प्रारंभ से लेके अंत तक है वो सनातनी है।
अरे भाई कैसे कैसे है?
हम्म
कैसे? हम तो जन्म लिए हैं, हम बच्चे थे, बच्चे से बड़े हो गए, बड़े होकर फिर मर जाएँगे, हम कहाँ सनातनी हैं?
हाँ, फिर जन्म लेते हैं।
अरे भाई साहब, आप नहीं जाके अपने ज्ञानियों से ज्ञान लीजिए फिर जन्म लेते हैं।
क्या पुनर् आप अपना पुनर्जन्म नहीं मानते?
सनातनी अरे भाई साहब पुनर्जन्म कैसे आप पुनर्जन्म मानते हैं?
हाँ मानता हूँ।
तो आत्मा भी मानते होंगे?
हाँ, आत्मा अमर है।
हाँ, देखिए आत्मा भी अमर है, ये आत्मा भी मानते हैं, पुनर्जन्म भी मानते हैं, लेकिन मैं टॉपिक अभी नहीं बदलूँगा। अब मैं आपने आपसे पूछ लिया नहीं, नहीं मैं आप ये टॉपिक नहीं बदलूँगा मैं, बोल दिया ना, मैं इस टॉपिक पर जाऊँगा तो फिर मुद्दा और ज़्यादा खींच जाएगा, पहले ये टॉपिक कवर करते हैं।
ना उसका उदाहरण भी है ना, उसको ऐसा नहीं समझाया गया।
पहले आप ये बताइए मुझे कि यहाँ पे पढ़ लीजिए ये आपके क्या कह रहा है, ये जो आप सोच रहे हैं ना समझने के लिए, आपके सो कॉल्ड जो सनातनी है, जो मंदिर में बैठे हुए पुजारी लोग हैं, उनके अनुसार देखिए इन्होंने जो दयानंद सरस्वती ने भाष्य किया है, उसका इन्होंने क्या लिखा है। आप अगर आप नहीं पढ़ेंगे तो मुझे ही पढ़ के बताना पड़ेगा। पढ़िए आप क्या लिख रहा है।
आप ही पढ़ो आप ही पढ़ लो। तो मेरे पास छोटा-छोटा आ रहा है मेरे उसमें।
चलो मैं बता देता हूँ।
हाँ।
अच्छा, मैं पढ़ के बता देता हूँ। ये लिखते हैं आपके स्वामी कामानंद जी अपने इस भाष्य अनुसार अपने लाडले शिष्यों के लिए फरमाते हैं कि यदि कोई दयानंदी हमेशा दुखी रहता है, हमेशा परेशानियों से घिरा रहता है, तो वो दुख के विनाश के लिए छेरी यानी बकरी आदि पशु के साथ भोग किया करे। यदि किसी दयानंदी की वाणी खराब हो गई हो, जैसे तुतलापन हो, गला बैठ गया हो या फिर जन्म से गूँगा आदि हो, तो ऐसे समाजी वाणी के लिए मेढ़ा मेढ़ा से भोग किया करें। और परम ऐश्वर्य की कामना रखने वाले सभी दयानंदी परम ऐश्वर्य के लिए बैल से भोग किया करें। अब लीजिए भाई साहब, बैल से भोग का तो मतलब ही नहीं समझ में आ रहा है। बकरी-वकरी से तो दूध लेगा वो तो समझ में आ रहा है, लेकिन बैल से भोग का समझ नहीं आ रहा है। अच्छा यही नहीं और देखिए आपके दयानंद सरस्वती और क्या लिखते हैं। ये यजुर्वेद हाँ, लिखिए यजुर्वेद का 14वाँ चैप्टर है, उसका 8th श्लोक, 14 चैप्टर का 8 मंत्र जो है वो लिखिए।
आप आप पूरा मुझे नोट कराइए जहाँ भी जो कुछ है। हुँ।
इसका अर्थ देखिए ये क्या लिखते हैं। स्त्री पति से और पति अपने स्त्री से कहे कि हे स्त्री, तू मेरे नाभि के नीचे गुहेंद्रिय मार्ग से निकलने वाली अपान वायु की रक्षा करे। अब ये बताइए वेद में आपके स्त्री पुरुष से या पुरुष स्त्री से कह रहा है आकि मेरे अपान वायु जो फार्टिंग हो रही है उसकी रक्षा करे, ये इसका क्या मतलब होता है? पति-पत्नी एक-दूसरे की अपान वायु अ, फार्टिंग की क्या कैसे रक्षा करेंगे? और
मंत्र क्या है ये? वाचम शुद्ध।
ये देखिए आपका यजुर्वेद का ये आपके दयानंद सरस्वती ने किया है।
इसका भाष्य किया किसने ये? इसमें इसका जो इसका अर्थ करने वाला था नहीं दयानंद सरस्वती तो गुजराती थे, वो तो गुजराती में लिखते थे।
अ, दयानंद सरस्वती का है, दयानंद सरस्वती। अरे भाई गुजराती में संस्कृत अरे भाई साहब उन्होंने संस्कृत में ये जो लिखा है ना उसका जो अनुवाद किया है।
गुजराती के बाद उसके बाद हिंदी में हाँ। टंकारा के रहने वाले थे वो। गुजरात में।
भाई साहब उनके सत्यार्थ प्रकाश 2 बार छपी है, आपको पता है कि नहीं पता है?
नहीं, ये नहीं मुझे जानकारी।
नहीं जानकारी है ना, मैं जानकारी दे देता हूँ।
मैंने ऐसा ना भगत सिंह की थोड़ा जीवनी पढ़ी है, उनकी पढ़ी तो उसमें सत्यार्थ प्रकाश का ज़िक्र है और बाबा रामदेव को भी सुना है, काफ़ी प्रवचन सुने हैं, तो उसमें सत्यार्थ प्रकाश का ज़िक्र उन्होंने किया है।
अरे स अच्छा अच्छा। अरे! भगत सिंह ने कहाँ ज़िक्र किया है सत्यार्थ प्रकाश का?
आप उनकी जीवनी पढ़ लो, उनका जनेऊ संस्कार हुआ है, उन्होंने पूरा उसमें सब लिखा है।
पढ़ा है मैंने।
आप जीवनी उनकी पढ़ लेना।
क्या बात कर रहे हैं? जनेऊ संस्कार करवा दिया आपने, आपने जनेऊ करा दिया उनका?
अपने अपने संस्कार हुआ है उनका किसी aryasamaj ने किया था।
<chuckles> लीजिए भाई साहब इन्होंने इन्होंने जो है भगत सिंह का उपनयन संस्कार करवा दिया।
अगर मैं भाई साहब गलत बोल रहा हूँ मैं गलत बोल रहा हूँ, आप उनकी जीवनी पढ़ लीजिए।
ये गलत है ये गलत है। मैंने पढ़ लिया है ना, उन्होंने तो सीधे-सीधे सारे धार्मिकों की खटिया खड़े कर दिए। उन्होंने किताब ही लिखा है मैं नास्तिक क्यों हूँ? पढ़ा है आपने?
हुँ।
भगत सिंह का मैं नास्तिक क्यों हूँ किताब पढ़ा है आपने?
नहीं, मैंने नहीं पढ़ी।
नहीं पढ़ी है, तो फिर आपने क्या पढ़ा?
मैंने उन,
जब आपने भगत सिंह की असली किताब जब जेल में वो बंद थे हाँ, तो उन्हीं की बायोग्राफ़ी है ना, उन्हीं की बायोग्राफ़ी है।
उनकी बायोग्राफी।
उन्होंने जब अपने जेल में थे अंतिम दिनों में, तो देखा उन्होंने कि इसे कोई पूजा-पाठ कर रहा है, कोई कुछ कर रहा है, तो उन्होंने धर के लताड़ा। ब्राह्मण धर्म को लताड़ा, उन्होंने ईसाइयत को लताड़ा, उन्होंने इस्लाम को लताड़ा, सबको लताड़ा है। और उन्होंने कि पूरी किताब लिखी है उसमें कि वो अ, उनका लेटर है पूरा कि वो आपको नेट पर भी मिल जाएगा, कहीं भी सर्च करेंगे तो। अब ये आपका जो है, ये दयानंद सरस्वती फिर से उसी मुद्दे पर आते हैं कि ये देखें इन्होंने यजुर्वेद 6 चैप्टर है, उसका 14 श्लोक का क्या अर्थ किया है। ये देखिए ये क्या लिखते हैं ये। हे शिष्य मैं तेरी वाणी नेत्र नाभि जिससे मूत्रोत्सर्गादि किए जाते इंद्रिय को शुद्ध करता हूँ।
का नंबर क्या है? नंबर क्या है?
यजुर्वेद चैप्टर 6 14। अब ये बताइए कि जब यजुर्वेद की भाष्य हो रही है, उसमें लिंग, गुदेंद्रिय और मूत्रोत्सा नाभि नेत्र इसको शुद्ध करने की क्या बात आ रही है? लिंग को, गुदेंद्रिय को, हैं? जब वेद है इसमें ज्ञान की बात होनी चाहिए तो दयानंद सरस्वती जो है हर जगह कामानंद की बात कर रहे हैं।
वेद का अर्थ ही ज्ञान होता है। हम्म।
अच्छा ये देखिए ये क्या लिखा है ये उसने अ, क्या नाम है आपके
ये क्या पैदाइशी चुतिया जी क्या है? एक, एक मिनट पीछे करना आपने जी क्या लिखा? पैदाइशी चुतिया करण जी कंगी जी किसने लिख दिया ऐसा? ये समझ नहीं मेरी।
अ, यही तो बोल रहा हूँ इस किताब का नाम चुतियार्थ प्रकाश है। भागिए मत बिल्कुल। आपको जितने-जितने मैं नोट दिखा रहा हूँ क्योंकि सबसे ज़्यादा जो है अ, समीक्षा जो है दयानंद सरस्वती के चेले लोगों ने सबसे ज़्यादा समीक्षा लिखी है, तो उनकी भी कोई समीक्षा लिखा है। तो आप जो है मंत्र को नोट कीजिए, ठीक है ना? आप जो है सारे मंत्रों को नोट कीजिए, सब अगली बार लेकर आइएगा, सब एक-एक करके मैं देखूँगा। ये देखिए ये अ, यजुर्वेद 30-21 का क्या ये अर्थ लिखते हैं, इसका भी अर्थ पढ़िए। एक-एक करके पढ़िए, मैं तो बोल ही रहा हूँ कि आप खुद पढ़िए, ज़रा पढ़िए तो। दिखाता हूँ अभी आपको कि क्यों उनको क्या कहा है, किसने क्या कहा है। नोट कर लिए?
अब ऐसा करिए, वैसे डिबेट लंबी हो जाएगी।
अब अब पढ़िए, नहीं, नहीं, अब अब पढ़िए इसको।
मैं एक एक बता रहा हूँ, मैं आपको, मैं अपने संग कल आपके डिबेट में आऊंगा और मैं एक वेद के जो जानकार हैं और मनुस्मृति के जानकार हैं उनको मैं साथ बिठाऊंगा, अपने किताब भी लेके बैठूंगा।
नहीं, अब आप इसको नहीं, नहीं, आइए बिल्कुल आइए। आप उनको भी लेकर आइए। उनको भी लेकर आइए उनको भी लेकर आइए और साथियों और साथियों यहाँ पे ये अभी तक ये aryasamaj ये बता रहे थे उस समय से कि इनके यहाँ जो है जाति नहीं है।
हाँ देखो,
अब मैं आपको बताता हूँ कि जो आप शब्द कह रहे थे ना कि किसने क्या लिखा है, इसी कारण से लिखा है क्योंकि इसमें कूट के जातिवाद भरा है। ये पढ़िए ज़रा ऊपर से। जो आपका चैप्टर 30 था उसका 21 मंत्र था, दयानंद सरस्वती ने क्या भाष्य किया है ज़रा पढ़िए। हे परमेश्वर व राजन, ये पढ़िए ज़रा, पढ़िए।
लेकिन भाई साहब ये चीजें कहीं नजर तो आती नहीं है हमारे उसमें, एक बार भी तो नजर आए।
अरे भाई साहब नहीं आती है तो एक बार पढ़िए ना आप इसको कि उन्होंने भाष्य क्या किया है।
कुछ चीज़ें जो है ना दिखावे के लिए होती है या कुछ चीज़ें जो है ना हाथ हाथी के अरे भाई प्रैक्टिकल में ही है, प्रैक्टिकल में नहीं होता तो आप जो है ये समाज का नाम बदल के जिसको यहाँ पे इन्होंने लिखा है उस समाज का नाम बदल के आप वाल्मीकि समाज नहीं करते।
प्रैक्टिकल में तो नहीं है ना वो चीजें कोई चीज।
आपने उसका नाम बदल दिया वाल्मीकि समाज और आप आते ही बोले थे कि वाल्मीकि समाज क्यों बोले थे? वो यही मंत्र इसका कारण है। इन्हों दयानंद सरस्वती ने इसमें देखिए क्या लिखा है, मैं एक बार पढ़ के सुनाता हूँ। ये लिखते हैं दयानंद सरस्वती यजुर्वेद भाष्य में, हे परमेश्वर व राजन, आप हर बंदर की सी छोटी आंखों वाले शीत प्राय देसी मनुष्यों को पिंगलम पीली आंखों वाले को उत्पन्न कीजिए, चंडालम भंगी को, खलतिम गंजे को, कृष्णम काले रंग वाले, पिंडाक्षम पीले नेत्रों से युक्त पुरुष को दूर कीजिए। इन्होंने यहाँ पे साफ-साफ भंगी को बोला है कि भंगी को पीले नेत्रों से युक्त पुरुष को दूर कीजिए। अब यहाँ पे इन्होंने ये क्या कह दिया है, जो समीक्षक है वो क्या लिख रहा है कि स्वामी जी अपने इस अर्थ की पुष्टि के लिए भावार्थ से स्पष्ट शब्दों में लिखते हैं कि भंगी के शरीर से आया वायु दुर्गंध युक्त होने से सेवन योग्य नहीं, इस कारण उसे दूर भगावें। अब ये कारण जो है, इस कारण को आप लोगों ने छुपाने के लिए आप लोगों ने क्या किया, इस समाज को वाल्मीकि समाज कह के उसके साथ उठना बैठना शुरू किया है। क्योंकि आपके दयानंद सरस्वती के यजुर्वेद भाष्य में कहा गया है कि इस समाज से आपको दूर रहना है, उससे दुर्गंध आती है, उनके शरीर से दुर्गंध आती है, तो आपने उनका पहले नाम बदल दिया, फिर उनके साथ आप लोग उठक बैठक करने लगे ताकि लोग इस दुर्व्यवस्था को भूल जाए, इसको छुपा ले जाए। यही कारण है कि इसने जो है दयानंद सरस्वती को भी गाली वाले शब्दों से नवाजा है कि ये काम इन्होंने किया है कि किसी समाज को वो दूर रहने की बात कैसे कर सकते हैं। समझ रहे हैं महोदय? ये मेन चक्कर था।
ये भाई साहब मुझे सत्यार्थ प्रकाश लगी नहीं रही है, आप बता रहे हो ये।
अरे भाई साहब, जब मैंने आपको नोट कहा ना कि आप नोट कर लीजिए जो जो आपको कहा है।
हाँ मैं नोट कर लिया और मैं कल सुनिए, मैं कल आपको, हाँ मेरे पास जो, हाँ जो जिनके हमारे थोड़ा विद्वान है इनसे संपर्क करके फिर मैं उनसे आपको वो पूरा जो व्याकरण शास्त्र जानते हो संस्कृत में,
कर लिया ना तो लेके आइएगा। हाँ, लेके आइएगा। हुँ। हुँ। हाँ, हाँ। ले हाँ, हाँ। हाँ, हाँ। कोई बात नहीं आर्यवीर, आप ले जाइए अ, कोई बात नहीं, सुन लीजिए मेरी बात।
क्योंकि मैंने जो
आप उनको लेकर आएँ, जो भी आपके आर्य विद्वान के हमेशा स्वागत रहा है यहाँ पे। आप सत्यार्थ प्रकाश यहाँ खोला जाएगा, अक्षरशः उस पर चर्चा होगी और ये सारे जो मंत्र हैं जितने भी दिखाए गए हैं, सारी चीजें दिखाई जाएंगी, सबके सामने ओपनली इस पर डिबेट होगा। ट्यूसडे को 7 पीएम पे हमारी डिबेट होती है, थर्सडे को 7 पीएम पे होती है। आप जब चाहें लेकर आइएगा, जरूर डिबेट होगी।
आप एक स्ट्रीम पूरी सत्यार्थ प्रकाश पर कर लीजिए और मैं उनको विद्वान को लेके आऊंगा आपके सामने।
हाँ, बोलिए, बोलिए। हाँ, ज-, जरूर लेके आइएगा, बिल्कुल लेकर आइएगा।
ठीक है, मैं उनसे संपर्क करता हूँ जैसे मैं आपका इसमें मैं,
हाँ, हाँ, हाँ। ठीक है, नोट कर लिए हैं ना आप, मंत्र मंत्र नोट किया?
क्योंकि दस महीने में मैंने कभी कोई इस तरह की जात पात की बात वहां देखी ही नहीं है, इसलिए मैं इस बात पर थोड़ा सा मुझे विश्वास कम हो रहा है कि जब जब प्रैक्टिकली कोई चीज नहीं देखी तो किताबों में कैसे हो गई।
अ, कोई बात नहीं, आप मंत्र नोट कर लिए हैं ना? मैं कोई बात नहीं, मत मत आप मंत्र आप मंत्र नोट किए हैं ना? मैं पूछ रहा हूँ जो।
हाँ कर लिए मैंने सारे ना, ना,
हाँ, तो एक बार आप चेक कीजिएगा, आपके जो भी विद्वान हो उनको लेकर आइएगा। चले फिर, चले।